Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of second of April twenty twenty-three. तो गाइस आज है तारीख दो अप्रैल दो हज़ार तेईस और है संडे। देखेंगे आज के the Hindu complete newspaper को, कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे। बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, then उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education U P S C. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है रोमानिया को, कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इसको अच्छे से मैप में देखना। Then उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल दो हज़ार इक्कीस के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, which one of the following in Indian polity is an essential feature that indicates that is federal in character. आप लोगों ने संविधान को जब भी पढ़ा है तो फेडरलिज्म के बारे में ज़रूर से पढ़ा होगा। फेडरलिज्म जिसको हम लोग संघवाद का ढांचा भी बोलते हैं। अब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में बहुत सारे फेडरल फीचर्स के बारे में मेंशन किया गया है। जब भी आप पॉलिटी पढ़ते होंगे ना, तब भी वहाँ पे आपको इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के फेडरल फीचर्स पढ़ने पड़ते हैं, है ना। कुछ छः सात फीचर्स के बारे में वहाँ पर मेंशन किया गया है। तो उसी स्टैटिक पार्ट से दो हज़ार इक्कीस में डायरेक्टली यहाँ पे सवाल पूछा गया। तो सवाल में क्या बोला गया है कि जो नीचे आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से कौन सा एक इम्पॉर्टेंट फीचर है इंडियन पॉलिटी का जो कि दर्शाता है कि उसका कैरेक्टर फेडरल है। ऑप्शन ए बोलता है the independence of judiciary is safeguarded. Option B the union legislature has elected representatives from constituent units, या फिर option C the union cabinet can have elected representatives from regional parties, या फिर option D the fundamental rights are enforceable by court of law. तो इसका सही आंसर क्या है आप सभी लोगों को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय the way इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभ आरंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। तो दोस्तों पिछले दो तीन दिनों से बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल पब्लिश हुए हैं रिगार्डिंग ड्रैगन फ्लाई मिशन। तो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे ड्रैगन फ्लाई मिशन क्या है, प्लस इस मिशन को कहाँ पर भेजा जा रहा है और इस मिशन का पर्पस क्या होने वाला है। आप देख पाओगे the Hindu ने एक प्रीमियम आर्टिकल यहाँ पे पब्लिश किया था। बहुत सारे लोगों के पास में ये ओपन नहीं होगा, लेकिन काफ़ी सारे लोगों के पास में ये ओपन हो जाएगा। कोई बात नहीं, आर्टिकल मैं पीडीएफ में दे दूंगा, आप वहाँ से इसको रीड कर सकते हो।
तो अभी हम लोग कई सारे प्लैनेट्स के ऊपर में अलग अलग मिशन भेज रहे हैं। मून के ऊपर मिशन भेजा गया, मार्स को एक्सप्लोर किया गया यू एस की नासा के थ्रू। अभी ये जो नासा है ना, यानी National Aeronautics and Space Administration, ये अमेरिका की स्पेस एजेंसी है, जैसे भारत की स्पेस एजेंसी इसरो है। तो इन्होंने अभी यहाँ पर सैटर्न जो प्लैनेट है इसके ऊपर थोड़ी सी नज़रें जमा रखी हैं। सैटर्न यानी कि शनि के ऊपर यहाँ पे थोड़ी सी नज़रें जमा के रखी हैं। सैटर्न एक ऐसा प्लैनेट है जिसके पास में बहुत सारे चंद्रमा हैं, इसके पास में बहुत सारे मून आपको नज़र आते हैं। जैसे पृथ्वी के पास में यानी अर्थ के पास में एक मून है, वैसे कुछ प्लैनेट्स ऐसे जिनके पास में बहुत सारे मून हैं, उसमें से सैटर्न भी आता है। तो सैटर्न का एक सबसे बड़े साइज़ का मून है जिसको नाम दिया गया है टाइटन। जो सबसे बड़े साइज़ का जो चंद्रमा है ना सैटर्न का, उसको क्या नाम दिया गया है? टाइटन। तो इसी टाइटन के ऊपर इस मिशन को भेजा जाएगा जिसका नाम है ड्रैगन फ्लाई मिशन। तो ये मिशन नासा कंडक्ट करने वाला है, इस चीज़ को ध्यान रखना, एग्जामिनेशन में डायरेक्टली सवाल बन जाएगा, क्योंकि मैं आपको पहले काफ़ी बार बता चुका हूँ कि UPSC किस तरीके से सवाल पूछ लेता है, है ना, क्योंकि वहाँ पर आपको मिशन का नाम दे दिया जाएगा और किसने लॉन्च किया है ये पूछ लिया जाएगा, ठीक है, या फिर सैटर्न के ऊपर कौन कौन से मिशन लॉन्च किए गए हैं, इस पर्पज़ के बेसिस पर आपसे क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। तो सैटर्न का एक सबसे बड़े साइज़ का मून जिसका नाम दिया गया है टाइटन, तो टाइटन के ऊपर में नासा ड्रैगन फ्लाई मिशन को भेजेगा और वो ड्रैगन फ्लाई मिशन क्या करेगा, इस मून को और ज़्यादा एक्सप्लोर करने का काम करेगा। और ये मिशन कब भेजने वाले हैं, तो दो हज़ार सत्ताईस में भेजने वाले हैं, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया जा रहा है। और ये जो स्पेसक्राफ्ट है दो हज़ार सत्ताईस में तो लॉन्च कर दिया जाएगा, अब इसको पहुंचते पहुंचते आठ साल लग जाएंगे। दो हज़ार चौंतीस के अंदर में यानी ट्वेंटी थर्टी फोर में ये वहाँ पर पहुंचेगा, उसके बाद जाके रिसर्चेस की जाएंगी, क्योंकि सैटर्न का जो डिस्टेंस है पृथ्वी से वो बहुत बहुत ज़्यादा दूर है। लगभग कह सकते हो जैसे पृथ्वी की दूरी सूर्य से है, जितनी दूरी है उतनी कह सकते हो उससे दस गुना ज़्यादा दूरी पर सैटर्न जो है वो स्थित है। तो उसी का ही मून है, चंद्रमा है टाइटन, उसके ऊपर ये पूरा का पूरा जो मिशन है वो कंडक्ट किया जा रहा है। जो टाइटन है ना, ये हमारे पूरे सोलर सिस्टम में, पूरे सौर मंडल में दूसरे नंबर पर आने वाला सबसे बड़े साइज़ का चंद्रमा है। सबसे बड़े साइज़ का चंद्रमा दूसरे नंबर पर आने वाला हमारे पूरे सोलर सिस्टम में कौन सा है, वो है टाइटन। अच्छा, तो पहले नंबर पर कौन सा मून आता है, तो पहले नंबर पर जुपिटर वाला मून है, जुपिटर के पास में जो मून है उसको नाम दिया गया गैनीमीड। तो गैनीमीड फर्स्ट सबसे बड़े साइज़ का मून है, सेकंड नंबर पर आ जाता है टाइटन। अब आप भी सोच रहे होंगे ये सैटर्न का जो चंद्रमा है टाइटन लगभग कितना बड़ा होगा, इसके ऊपर मिशन भेजने की कोशिश की जा रही है। तो ये इतना बड़ा है कि आप ये लगा लो जो मरकरी हमारा प्लानिट है ना, उससे भी साइज़ में ये ज़्यादा बड़ा है। इसके पास में कई सारी झीलें हैं, यानी कि उस चंद्रमा पे कई सारी झीलें देखने को मिली हैं, कई सारी नदियां हैं, बादल हैं, प्लस जो मीथेन के बादल हैं, मीथेन की बारिश है वो यहाँ पर देखने को मिल रही है। बाकी इसका डिस्टेंस कितना दूर है वो मैं आपको समझा ही चुका हूँ। अब इसका जो टेम्परेचर है ना वो बहुत ही ज़्यादा डाउन है, लगभग minus one seventy nine degree Celsius के आसपास का टेम्परेचर देखने को मिलेगा, मतलब बर्फीला टेम्परेचर है पूरी तरह से कह सकते हो। ऐसा क्यों? क्योंकि सैटर्न जो सन है, जो सूर्य है, उससे काफ़ी दूरी पर स्थित है।
बीच में कई सारे प्लैनेट आ जाते हैं ना, मरकरी, वीनस, अर्थ, मार्स, ठीक है। तो जो सैटर्न का डिस्टेंस है वो काफ़ी दूर हो जाता है सन से, उस वजह से वहाँ पर जो ठंड है वो भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगी। टेम्परेचर लगभग minus one seventy nine degree Celsius के आसपास है। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे इस प्रकार का एक ड्रोन है जो कि हम लोग उड़ाने वाले हैं। जो आपको पिक्चर में दिखाई पड़ रहा है ना, ये एक प्रकार का ड्रोन है जो कि यहाँ पर सैटर्न पर जाएगा और ये सिर्फ उड़ान ही नहीं भरेगा बल्कि टाइटन की जो बर्फीली सतह है ना उस पर उतरेगा भी, और उसमें मतलब ड्रोन के अंदर में जो भी इसमें यंत्र लगे हुए हैं, इंस्ट्रूमेंट्स लगे हुए हैं, वो टाइटन की जांच पड़ताल करेंगे, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हम लोगों को भेजने वाले हैं। और जैसे मैं आपको बता ही चुका हूँ दो हज़ार सत्ताईस में यानी ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन के अंदर में इस ड्रैगन फ्लाई को शनि ग्रह के लिए लॉन्च करेंगे हम लोग। और उसके बाद में ये हेलीकॉप्टर लगभग दो हज़ार चौंतीस में जो है लगभग आठ साल बाद शनि ग्रह पर पहुंचेगा, यानी कि शनि ग्रह पर नहीं, उसके चंद्रमा टाइटन पर पहुंचेगा, उसके चारों तरफ चक्कर लगाना शुरू करेगा। उसके बाद में इसको पैराशूट की मदद से उस चंद्रमा की सतह पर उतारा जाएगा। जैसे आपने देखा होगा हम लोग पहले पहियों वाला रोवर यूज़ करते हैं, पहियों वाला रोवर यूज़ किया करते थे ना, इसमें पहिए वाला रोवर का यूज़ नहीं किया गया है। इसमें यहाँ पर कह सकते हो कि अगर पहिए वाला रोवर यूज़ करते तो इसमें बहुत समय लग जाता वहाँ की जांच पड़ताल करने के लिए। इस वजह से यहाँ पर ये उड़ान भरने वाला जो ड्रोन है इसको यूज़ किया गया है, जो कि आधे घंटे में बहुत बड़े एरिया को कवर कर सकता है, यानी कि बहुत जल्दी हम लोग को बहुत सारी इन्फॉर्मेशन निकाल कर दे सकता है। तो लगभग ये जो मिशन है ये दो साल का होने वाला है, यानी कि दो साल उस ग्रह के ऊपर, मैंने उस चंद्रमा के ऊपर रुक कर कह सकते हो जो टाइटन है उड़ान भर भर कर बहुत सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो कलेक्ट करेगा। अब इसको क्यों भेजा गया, उसके पीछे का रीज़न यहाँ पर बताया जा रहा है। जैसे इसके ऊपर मीथेन वगैरह पाया जाता है, जैसे कि यहाँ पर ह्यूमन में से भी निकलता है, तो कहीं ना कहीं वहाँ पे लाइफ हो सकती है, यानी कि इंसान ज़िंदा रह सकता है, ऐसी कुछ चीज़ें जो पॉसिबिलिटीज़ हैं वो यहाँ पर देखने को मिल रही हैं। तो अब वो जाकर रिसर्च कर कर ही पता चलेगी, और अगर ऐसा नहीं होता है तो वहाँ पे जितनी भी इन्फॉर्मेशन होगी वहाँ की वो निकाली जाएगी, ठीक है। यानी कि साइंटिस्ट हमारे कोशिश करेंगे कि पहले तो वो ढूंढने की वहाँ पर एक लाइफ है या नहीं है, लोग यहाँ पर जीवित रह सकते हैं या नहीं रह सकते हैं, और अगर ऐसा नहीं हो सकता है तो वहाँ की जितनी इन्फॉर्मेशन है वो सारी की सारी वहाँ से निकाल ली जाएगी। क्योंकि जो अंतरिक्ष में जीवों की स्टडी करते हैं ना, उनको हम लोग एस्ट्रोबायोलॉजिस्ट बोलते हैं। तो उनका मानना है कि अगर टाइटन के वायुमंडल की सटीक जानकारी मिले तो वहाँ पर एक जीवन भी, यानी जीवन की जो खोज है वो संभव हो सकती है, लेकिन वहाँ पे भविष्य में जाकर भी रहा जा सकता है। अभी करना क्या है, इसके ऊपर थोड़ी बहुत रिसर्च जो है वो बाकी रह गई है, क्योंकि सैटर्न के ऊपर हम पहले भी कई सारे मिशन लॉन्च कर चुके हैं। जैसे कैसिनी के बारे में आपने सुना होगा, कैसिनी ने बहुत सारी जो पिक्चर्स हैं सैटर्न की वो हम लोगों को क्लिक करके दी हैं, लेकिन वो इतनी हाई क्वालिटी की पिक्चर्स नहीं है, है ना। कुछ चीज़ें ऐसी हैं, छोटी छोटी और भी नदियाँ हैं उसके ऊपर में, वो हमें दिखाई नहीं पड़ी हैं। तो अभी जो यहाँ पर ये मिशन जाएगा दो हज़ार सत्ताईस में, ये एक एक इन्फॉर्मेशन सैटर्न के बारे में हम लोगों को देने वाला है।
I hope guys आपको यहाँ पर एक क्लैरिटी जो है इस आर्टिकल के रिगार्डिंग वो मिल गई होगी। और मैं बोल रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है इन चीज़ों को ध्यान में रखना, क्योंकि एम सी क्यू के फॉर्म में आपसे प्रश्न जो है वो बन सकता है। नाउ अगले पेज पर दो इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं। सबसे पहले ये डिस्कस करेंगे, इसको आप लोग G S paper number three environment वाले सेक्शन से लिंक कर पाओगे। क्या कॉन्टेक्स्ट है, यहाँ पे बोला जा रहा है जो बंदीपुर टाइगर रिजर्व है ना, इसको अभी पूरे पूरे पचास साल हो चुके हैं प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व लॉन्च हुए हुए, यानी कि पचास साल पहले इस बंदीपुर टाइगर रिजर्व में प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व जो है वो यहाँ पे डिक्लेयर किया गया था। ये जो प्रोजेक्ट है वो लॉन्च किया गया था ताकि हम वहाँ पे टाइगर्स की सुरक्षा कर सकें, टाइगर्स की संख्या को बचा सकें। तो अभी लगभग कह सकते हो एक अप्रैल नाइनटीन सेवेंटी थ्री की बात है। एक अप्रैल नाइनटीन सेवेंटी थ्री को जो प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी जी थीं, इन्होंने प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व को यहाँ पे लॉन्च किया था इस बंदीपुर टाइगर रिजर्व में, ताकि क्या किया जा सके, वहाँ पे टाइगर की जो पॉपुलेशन है उसको थोड़ा सा हम बचा सकें, उसकी सुरक्षा कर सकें। क्योंकि उस नाइनटीन सेवेंटी थ्री के अंदर अगर हम बात करें तो उस समय पर लगभग वहाँ पे बारह टाइगर्स पाए जाते थे, केवल बारह टाइगर्स। अब बारह टाइगर्स को बचाने के लिए प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च किया गया, जिसके बेसिस पर हमने बहुत सारा काम भी किया। और आज के समय में अगर आप देखोगे तो लगभग दो हज़ार अठारह में जो स्टडी हुई थी यहाँ पे बंदीपुर टाइगर रिजर्व में, उसके अकॉर्डिंग पता चलता है कि लगभग एक सौ छब्बीस के आसपास टाइगर्स यहाँ पर प्रेजेंट हैं। ठीक है, यानी नाइनटीन सेवेंटी थ्री में एक वो समय था जब बारह टाइगर्स हुआ करते थे, लेकिन पचास साल के अंदर अंदर लगभग एक सौ छब्बीस के आसपास जो टाइगर्स हैं वो यहाँ पर हो चुके हैं बंदीपुर टाइगर रिजर्व में। ठीक है, तो इस पूरे इस एरिया में प्रोजेक्ट टाइगर डिक्लेयर करे हुए पचास साल हुए हैं, इस वजह से बंदीपुर टाइगर रिजर्व चर्चा में है। तो एग्जामिनेशन में आपसे डायरेक्टली इस टाइगर रिजर्व के बारे में पूछा जा सकता है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस बनते रहते हैं, कभी लोकेशन पूछ ली जाती है, कभी कुछ और पूछ लिया जाता है। तो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको स्क्रीन पर नीचे दिखाई पड़ेगी बंदीपुर टाइगर रिजर्व के बारे में। देखो, इस टाइगर रिजर्व को कब बनाया गया था? नाइनटीन सेवेंटी थ्री में बनाया गया था प्रोजेक्ट टाइगर के अंडर में, है ना। तो अभी यहाँ पर इसको पचास साल पूरी तरह से हो चुके हैं। नाइनटीन सेवेंटी थ्री में इसको बनाया गया। नाइनटीन एटी फाइव में इसके आसपास के जो एरियाज़ हैं उसको भी यहाँ पे इंक्लूड किया गया, जैसे वेणुगोपाल वाइल्ड लाइफ पार्क वाला जो एरिया है है ना, उसको यहाँ पर इंक्लूड किया गया। तो इस एरिया को थोड़ा सा और बड़ा कर दिया गया। एरिया बड़ा होने के बाद में इसका जो नाम है वो बंदीपुर नेशनल पार्क रख दिया गया था। इसकी लोकेशन कहाँ पर है तो एग्जैक्टली आपको ये कर्नाटका में स्थित देखने को मिलेगा। कर्नाटका में लगभग दो डिस्ट्रिक्ट्स में ये फैला हुआ है, मैसूर और चामराजनगर। और साथ ही साथ में ध्यान रखना, ये केवल कर्नाटका में भी नहीं फैला हुआ है, कर्नाटका के साथ साथ दो और स्टेट्स में जो ये बंदीपुर टाइगर रिजर्व है वो पूरी तरह से स्प्रेड हुआ हुआ है। इस वजह से इसको हम लोग बोलते हैं कि ये एक ऐसा टाइगर रिजर्व है जो कि ट्राई जंक्शन एरिया में स्थित है। ट्राई जंक्शन एरिया मतलब तीन राज्यों में स्थित है, कर्नाटका, तमिलनाडु, केरला, इन तीनों में ही यहाँ पर ये फैला हुआ है। प्लस यहाँ पर नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का भी एक हिस्सा ज़रूर से बनाता है। फिर उसके बाद में यहाँ की इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी के बारे में समझाया गया। देखो, इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी को देखोगे ना तो यहाँ पे बहुत सारे अलग अलग प्रकार के पेड़ पौधे भी पाए जाते हैं, उनकी प्रजातियाँ पाई जाती हैं। साथ ही साथ में बहुत सारे अलग अलग प्रकार के जो एनिमल्स हैं वो भी देखने को मिल जाते हैं।
और इसके आसपास यानी कि बंदीपुर टाइगर रिजर्व के आसपास और भी अलग अलग टाइगर रिजर्व और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी स्थित हैं। ध्यान रखना, एग्जामिनेशन में पहले भी क्वेश्चन बन चुका है ऐसी चीज़ों को लेकर। तो बंदीपुर टाइगर रिजर्व के साउथ में, यानी कि अगर मान लो ये बंदीपुर टाइगर रिजर्व है, इसके नीचे मुदुमलाई टाइगर रिजर्व है जो कि तमिलनाडु के अंदर में है, और इसके साउथ वेस्ट रीजन में, ठीक है, साउथ वेस्ट में अगर आप लोग यहाँ पर देखोगे तो वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी स्थित है जो कि केरला में है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे और भी बहुत सारे एरियाज़ हैं, Bandipur tiger reserve, Nagarhole, Mudumalai, Sathyamangalam, Wayanad sanctuary, अगर इन सबको आप मिला दोगे ना तो ये सब एरिया मिलकर एक ऐसा सिंगल लार्जेस्ट एरिया बनाता है दुनिया भर के अंदर में जहाँ पर सबसे ज़्यादा टाइगर्स प्रेजेंट हैं। तो ठीक है, ये इन एरियाज़ को मिला दिया जाए तो दुनिया में ये एक सबसे बड़ा ऐसा एरिया बन जाएगा जहाँ पर सबसे ज़्यादा टाइगर्स आपको प्रेजेंट देखने को मिल जाते हैं। अब बंदीपुर टाइगर रिजर्व में कई सारी नदियाँ भी हैं और कुछ हाईएस्ट पॉइंट भी हैं, उसका ध्यान रखना। ये जो पूरा पार्क है ना, ये कहाँ पर स्थित है, इसके ऊपर एक नदी बहती है, यानी कि मान लो ये नेशनल पार्क है, इसके ऊपर काबनी नदी बहती है यानी नॉर्थ में, और इसके साउथ में जो है मोयार नदी बहती है, और इसके बीच में इस नेशनल पार्क के अंदर में नुगु नदी बहती है, नुगु रिवर, ठीक है। और इस पूरे पार्क में जो हाईएस्ट पॉइंट है वो कौन सा है, तो वो है हिमावत गोपाला स्वामी बेता। ये एक सबसे ऊंची चोटी देखने को मिल जाती है इस पूरे बंदीपुर टाइगर रिजर्व में, इस नेशनल पार्क में। उसके बाद में कर्नाटका में इस बंदीपुर टाइगर रिजर्व के अलावा भी और भी बहुत इंपॉर्टेंट टाइगर रिजर्व है जो कि अक्सर चर्चा में रहते हैं, जैसे Bhadra tiger reserve, Nagarhole tiger reserve, Dandeli Anshi tiger reserve, then उसके बाद में Biligiri Ranganatha Swamy temple tiger reserve, फिर उसके बाद में इन सब के अलावा भी मलई महादेश्वरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, उसको भी यहाँ पर एक प्रपोजल दिया गया कि एक टाइगर रिजर्व बनाया जाए, ठीक है। तो इस वजह से यहाँ पर यह भी चर्चा में था। तो ये था पूरा का पूरा बंदीपुर टाइगर रिजर्व का जो भी डेटा है, और एग्जामिनेशन में क्वेश्चन बना तो यहीं से बनेगा। मैं आपको एग्जाम्पल दिखाता हूँ। UPSC ने साल दो हज़ार बारह में ऐसे एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछ लिया था। क्वेश्चन क्या था कि नीचे आपको कुछ अलग चार प्रोटेक्टेड एरियाज़ दिए गए हैं, तो यहाँ पर आपको इन चारों प्रोटेक्टेड एरियाज़ को देखते हुए क्या बताना है कि इनमें से, इन चारों में से कौन कौन से एरिया है जिसको टाइगर रिजर्व डिक्लेयर कर दिया गया है। तो बंदीपुर टाइगर रिजर्व बिल्कुल इसको टाइगर रिजर्व डिक्लेयर कर दिया गया है, आप लोगों ने अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा है। भितरकनिका, हाँ ये भी एक टाइगर रिजर्व है। मानस है क्या, सुंदरबन, सुंदरबन, हाँ सुंदरबन भी टाइगर रिजर्व आपको देखने को मिल जाएगा। तो सुंदरबन टाइगर रिजर्व भी है, भितरकनिका टाइगर रिजर्व भी है, बंदीपुर टाइगर रिजर्व भी है, लेकिन मानस टाइगर रिजर्व आपको नहीं देखने को मिलेगा। इस वजह से इसका सही उत्तर क्या होना चाहिए, ऑप्शन नंबर, ऐसा ऑप्शन नंबर चूज़ करो जिसमें वन, टू और फोर वाला जो ऑप्शन दिखाई पड़े, sorry one three and four वाला ऑप्शन दिखाई पड़े, क्योंकि भितरकनिका टाइगर रिजर्व नहीं है आपको देखने को मिलेगा। मानस टाइगर रिजर्व उस समय पर आपको देखने को मिल जाता था दो हज़ार बारह में।
तो वन थ्री एंड फोर वाला ऑप्शन दिखाई पड़े तो इसमें से सही उत्तर आपको ऑप्शन नंबर बी देखने को मिल जाएगा। ये ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाता है। ठीक है, तो दो हज़ार बारह में ये पूछा गया था, इस चीज़ को ध्यान में रखना। दो हज़ार बारह के हिसाब से हम लोगों ने यहाँ पर इस क्वेश्चन को सॉल्व किया है। तो उस समय पर बंदीपुर टाइगर रिजर्व भी था, उसके साथ साथ Manas tiger reserve, Sundarban tiger reserve. That is why इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी कि हाँ, इन तीन एरियाज़ को हम टाइगर रिजर्व डिक्लेयर कर चुके हैं। तो ऐसे क्वेश्चन बनते रहते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल और रेलिवेंट होने वाला है, इसको भी G S paper number three environment से आप लिंक कर पाओगे, क्योंकि आपको पता है UPSC जो ट्राइब वगैरह है ना, उसको लेकर भी एक ना एक सवाल जो है हर साल कहीं ना कहीं ले ही आता है। तो इस आर्टिकल में क्या चर्चा की जा रही है, देखो यहाँ पे बात की जा रही है गोदावरी नदी की, और साथ ही साथ में गोदावरी नदी से जुड़े हुए एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्राइब जिसका नाम है कोंडा रेड्डी ट्राइब। जो ये कोंडा रेड्डी ट्राइब वाली कम्युनिटी के लोग हैं, इस इस आदिवासी कम्युनिटी के जो लोग हैं ना, वो गोदावरी नदी से बहुत ज़्यादा जुड़े हुए हैं, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया गया है। लेकिन अभी कुछ सिचुएशन ऐसी हो रही है कि उनको गोदावरी नदी से हटाया जा रहा है, तो वो प्रॉब्लम यहाँ पर नज़र आ रही है। देखो हुआ क्या, मैं आपको समझाता हूँ। पिछले साल की बात है, दिसंबर के महीने में जो ये कोंडा रेड्डी ट्राइब है ना, इस ट्राइब कम्युनिटी में बहुत कम लोग यहाँ पर देखने को मिलते हैं। इवन यहाँ पर ये एक पी वी टी जी ट्राइब है, यानी कि पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप, जिनकी पॉपुलेशन बहुत ही कम है, गिनी चुनी यहाँ पर पॉपुलेशन है इनकी। तो इस ट्राइबल कम्युनिटी में से एक लड़की की रिसेंटली शादी की गई है, सारे रिचुअल्स फॉलो किए गए थे। और जब भी हम लोग कैंडी कोंडा रेड्डी ट्राइब के शादी के रिचुअल्स की बात करते हैं, सारे विधि विधान की बात करते हैं, तो उसमें ना एक रिचुअल गोदावरी नदी से बहुत ज़्यादा जुड़ा हुआ है। गोदावरी नदी से भी यहाँ पर जुड़ा हुआ एक बहुत इंपॉर्टेंट रिचुअल है, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया गया। तो एक लड़की की शादी इस ट्राइबल कम्युनिटी के अंदर में की गई थी और सारे रिचुअल्स फॉलो किए गए थे गोदावरी नदी से रिलेटेड। अब उसके बाद अभी दो लड़कियों की और शादी यहाँ पर होने वाली है। ठीक है, अभी जो डेट है वो आई नहीं है, लेकिन जल्दी शादी होगी ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। अब ये जो ट्राइबल पीपल है ना, ये गोदावरी नदी के किनारे रहते हैं। ईस्ट गोदावरी और वेस्ट गोदावरी डिस्ट्रिक्ट्स का आपने सुना होगा, तो गोदावरी के ईस्टर्न साइड वेस्टर्न साइड पर आपको ये देखने को मिल जाते हैं। तो हुआ क्या है, अब इनका कहना यह है कि सरकार क्या कर रही है कि गवर्नमेंट यहाँ पर एक शौक दे चुकी है इन लोगों को। कैसे? गवर्नमेंट कह रही है कि इस एरिया को हम पूरी तरह से डेवलप करने वाले हैं, रिहैबिलिटेट करने वाले हैं, तो आप लोगों को इस गोदावरी नदी की साइड से हटकर जाना पड़ेगा, उनको डिस्प्लेस करना पड़ेगा। तो जैसे यहाँ पर ये बात सुनते हैं कि हमें डिस्प्लेस करना पड़ेगा, इन लोगों को हटना पड़ेगा, उसकी वजह से यहाँ पर ये लोग थोड़े से नाराज़ भी हैं। इनका कहना यहाँ पर यह है कि हमारा गोदावरी नदी के साथ में जो रिलेशन है, जो संबंध है, वो बहुत ज़्यादा है। हमारे बहुत सारे जो रिचुअल्स हैं है ना, वो गोदावरी नदी से जुड़े हुए हैं, तो गोदावरी नदी से हम अलग नहीं हो सकते। बट गवर्नमेंट ने यहाँ पर जारी कर दिया है कि आपको हटना पड़ेगा, इस एरिया से डिस्प्लेस होना पड़ेगा, क्योंकि इस एरिया को हमें रिहैबिलेट करना है। तो इन ट्राइब्स का कहना यह है, चाहे किसी की किसी का जन्म होता है हमारी कम्युनिटी में, या किसी की मृत्यु होती है, या कोई शादी हो रही है, या कैसा कोई इवेंट होता है, वो सब का सब यहाँ पर गोदावरी नदी से बहुत ज़्यादा रिलेटेड है। गोदावरी नदी में हम डुबकी लगाते हैं, बहुत पवित्र नदी इस कम्युनिटी के अंदर में इस नदी को माना जाता है। बट हुआ क्या, अब ये प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है, जिसके चक्कर में थोड़ा बहुत ये जो ट्राइब्स हैं वो प्रॉब्लम्स को फेस कर रहे हैं।
ठीक है, तो ये तो यहाँ पे आपने करंट इशू समझा कि एग्जैक्टली क्या चल रहा है। अब इसके बेसिस पर एग्जामिनेशन के लिए आपको पढ़ना है ये कोंडा रेड्डी ट्राइब क्या है। ठीक है, इसके बारे में फैक्चुअल डेटा मैं आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ, आपको कहीं पर जाने की ज़रूरत नहीं है, अलग से ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ यहाँ पे आपको बना बनाया मिल जाता है। जब बात करते हैं कोंडा रेड्डी ट्राइब की ना, तो कह सकते हो जितने भी ट्राइबल ग्रुप्स हैं आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में, उनमें से एक बैकवर्ड ट्राइब वाली कैटेगरी में आती है। ये ट्राइब काफ़ी ज़्यादा पीछे रह गई है, बहुत पिछड़ी ट्राइब है। ठीक है, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के अंदर ये ट्राइबल कम्युनिटीज़ पाई जाती हैं, ये यहाँ पर रहते हैं। और एग्जैक्टली कहाँ पर रहते हैं? गोदावरी नदी के ईस्टर्न और वेस्टर्न साइड में। गोदावरी नदी का जो ईस्ट डिस्ट्रिक्ट है, गोदावरी वेस्ट गोदावरी डिस्ट्रिक्ट है, यहाँ पर ये लोग ज़्यादातर रहते हैं। ठीक है, तो आंध्र प्रदेश के अंदर के साथ साथ ध्यान रखना तेलंगाना के अंदर भी ये जो कम्युनिटीज़ है पाई जाती है। और ख़ासकर बहुत सारी जो ट्राइबल कम्युनिटीज़ है वो जंगल वाले रीजन में भी रहते हैं, जंगलों में, बिल्कुल जंगलों में बीचों बीच जाकर वहाँ पर रह रहे हैं। पहले ये लोग शिफ्टिंग कल्टीवेशन को अपनाया करते थे। ठीक है, एक जगह पर इन्होंने खेती बाड़ी की, उस एरिया को साफ करने के बाद में दूसरी जगह पर की, इस प्रकार से शिफ्टिंग कल्टीवेशन, जिसको हम लोग झूम कल्टीवेशन बोलते हैं, उस तरीके का कल्टीवेशन ये किया करते थे। लेकिन अभी धीरे धीरे इन्होंने यहाँ पर सेटल्ड एग्रीकल्चर को यहाँ पर अडॉप्ट करना स्टार्ट कर दिया, यानी कि एक ही जगह पर एक ही पर्टिकुलर एरिया पे अब खेती बाड़ी करना ये शुरू कर चुके हैं। इनकी जो मदर टंग है वो है तेलुगु। तेलुगु जब ये बोलते हैं तो उसमें भी एक यूनिक सा एसेंट नज़र आता है, अलग सा एसेंट देखने को मिल जाता है। बाकी जो ये कोंडा रेड्डी ट्राइब है ना, इनको हमने पी वी टी जी ग्रुप के अंदर में रख रखा है, ध्यान रखना, इनको पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप के अंदर में रख रखा है। तो इंडिया में टोटल आज के समय पर केवल और केवल पचहत्तर पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स हैं। ये वो ट्राइबल ग्रुप्स होते हैं जिनकी संख्याएं लगातार कम होती चली जा रही हैं, जिनमें लिटरेसी रेट बहुत कम है, कम पढ़े लिखे हैं, काफ़ी पीछे रह गए हैं, है ना। उन ग्रुप्स को यहाँ पे पी वी टी जी ग्रुप के अंदर में रखा गया है ताकि इनको हम लोग सेफ रख सकें। ठीक है, बात क्लियर हो गई। तो ये था आज का हमारा सारा का सारा डिस्कशन कोंडा रेड्डी ट्राइब को लेकर। अब करना क्या है, UPSC ने देखो दो हज़ार उन्नीस में इसी टाइप का एक क्वेश्चन पूछ लिया था, मैं आपको दिखा देता हूं ताकि आप लोगों को पता चल जाए कि हाँ जो भी पढ़ा है आप लोगों ने बिल्कुल सबका सब बहुत काम का है। आर्टिकल ये था, consider the following statements about particularly vulnerable tribal groups in India. P V T G को लेकर आपको तीन चार स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बेसिकली चार स्टेटमेंट दिए गए हैं, बताना है चारों स्टेटमेंट्स में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप अट्ठारह राज्यों और एक यूनियन टेरिटरी में रहते हैं। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि एक जो पॉपुलेशन है, मतलब पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप के जो लोग हैं या किसी भी ट्राइबल ग्रुप को ये पी वी टी जी का स्टेटस तब दिया जाता है जब उनकी पॉपुलेशन रुक सी गई है या लगातार कम होती चली जा रही है। तीसरा स्टेटमेंट बोलता है कि यहाँ पर टोटल पचानवे पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स आपको देखने को मिलते हैं जो कि ऑफिशियली हमारे देश में जाने जाते हैं एज अ पी वी टी जी। ऐसा है तो तीसरा स्टेटमेंट तो वैसे ही गलत है क्योंकि अभी मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि पचानवे नहीं है, पचहत्तर इस प्रकार के ग्रुप्स आपको देखने को मिल जाते हैं।
फिर लास्ट ऑप्शन बोलता है कि इरुलर और कोंडा रेड्डी ट्राइब्स, इनको भी यहाँ पे हमने पी वी टी जी में इंक्लूड कर रखा है। देखो यहाँ पर डायरेक्टली ये जो स्टेटमेंट है वो दिया गया है कि इरुलर और कोंडा रेड्डी ट्राइब ये दोनों पी वी टी जी की लिस्ट में रखे गए हैं। तो आप देख पाओगे कोंडा रेड्डी ट्राइब तो आपको पता है कि हाँ बिल्कुल सही है, क्योंकि अभी आपने पढ़ा था कि पी वी टी जी में इसको इंक्लूड किया गया है। तो इसके बेसिस पर आपका जो सही उत्तर है वो क्या होगा, option number C one two and four is the correct answer. ठीक है, option number C one two and four is the correct answer, क्योंकि यहाँ पर जब ऑप्शन देखोगे तो वन वाला ये हो गया, टू वाला ये हो गया, फोर वाला ये हो गया, तीसरा गलत है क्योंकि आपको पता है नाइन्टी फाइव पी वी टी जी नहीं है, सेवेंटी फाइव है। बाकी तीनों स्टेटमेंट्स हमारे सही हो जाते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल पर आएंगे दोस्तों। अगले आर्टिकल पर बढ़ने से पहले मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। एक छोटा सा टारगेट है हमारा फाइव के प्लस लाइक्स का, जिसको आप अचीव करवा सकते हो। साथ ही साथ मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे कनेक्ट कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav Education, आपको ये प्रोफाइल मिलेगा जहाँ पे बारह हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं। आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हो। नेक्स्ट आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसको आप लोग G S paper number three के पॉइंट ऑफ व्यू से लिंक कर सकते हो, इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से, और जीएस पेपर नंबर टू से भी इसको लिंक किया जा सकता है। क्या बात की जा रही है तो उत्तर प्रदेश के अंदर में सर्वे किया जा रहा है एनिमी प्रॉपर्टीज़ को लेकर कि कौन कौन सी एनिमी प्रॉपर्टीज़ है जहाँ जहाँ पर लोगों ने इलीगल तरीके से कब्जा कर रखा है, उन सब एनिमी प्रॉपर्टीज़ को खाली किया जा रहा है ताकि उससे अच्छा खासा जो पैसा है वो जनरेट किया जा सके। तो अभी हम समझेंगे वैसे एनिमी प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं, आपको एक प्रॉपर डेफिनेशन मैं आपको देने वाला हूँ, ठीक है। एग्जामिनेशन के लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, लेकिन आप पहले आर्टिकल देखो, आर्टिकल में क्या मेंशन किया जा रहा है। अभी हाल ही की बात है, हमने शायद जनवरी में डिस्कस भी किया था अपने सुबह वाले वीडियो में कि केंद्र सरकार ने एक सर्वे लॉन्च किया है। उस सर्वे के अंदर वो क्या कर रहे हैं, हमारे देश भर में जो एनिमी प्रॉपर्टीज़ हैं उनको आइडेंटिफाई करने का काम कर रहे हैं। ऐसे यहाँ पर उत्तर प्रदेश में पहुँचा गया है ना। अब इनको आइडेंटिफाई क्यों किया जा रहा है? आइडेंटिफाई इसलिए किया जा रहा है ताकि इन प्रॉपर्टीज़ को मोनेटाइज किया जा सके, क्योंकि इससे अभी कोई ज़्यादा पैसा आ नहीं रहा है तो उसको मोनेटाइज करके इससे पैसा कमाया जा सके। इसके लिए यहाँ पर सरकार एक फोकस कर रही है। अब हुआ क्या यहाँ पर कि ये जो सर्वे है, अभी इस सर्वे को तेज़ी से बढ़ा दिया गया है। उत्तर प्रदेश के अंदर इस सर्वे को तेज़ी से यहाँ पर बढ़ा दिया गया है। ज़्यादा से ज़्यादा एनिमी प्रॉपर्टीज़ का पता लगाया जाएगा, आइडेंटिफाई किया जाएगा कि किस एनिमी प्रॉपर्टी के क्या हालात हैं, कौन रह रहा है, अगर कोई टेम्प्रेरी बेसिस पर वहाँ पर रह रहा है सबको साफ़ किया जाएगा और उस एरिया को ऑक्शनिंग की जाएगी, नीलामी की जाएगी, उससे काफ़ी सारा जो पैसा है वो जनरेट करेगी सरकार, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया गया। अब पहले देखो आर्टिकल में आगे बढ़ने से पहले हम लोग एनिमी प्रॉपर्टी के बारे में समझते हैं कि एनिमी प्रॉपर्टी क्या होती है, नहीं तो आपके दिमाग में जो कन्फ्यूजन है वो बना रहेगा कि आखिरकार क्या है, किस इसके बारे में हम चर्चा कर रहे हैं। देखो एनिमी प्रॉपर्टी नाम से पता चल रहा है कि दुश्मन की प्रॉपर्टी है ना, दुश्मन की संपत्ति नाम से पता चल रहा है ना, हाँ बिल्कुल ये वही चीज़ है। अब होता क्या है कि आपने देखा नाइनटीन फोर्टी सेवन में जब देश आज़ाद होता है तो देश का बंटवारा भी हो जाता है, पार्टीशन हो जाता है, यानी इंडिया और पाकिस्तान दो अलग अलग यहाँ पर कंट्रीज़ बन जाती हैं। फिर उसके बाद में नाइनटीन फोर्टी सेवन के बाद में चलो देश का बंटवारा हुआ, इंडिया अलग हुआ, पाकिस्तान अलग हुआ और ऐसी कहानी चलती रही। फिर नाइनटीन सिक्सटी टू में एक जंग हो जाती है, इंडिया और चाइना के बीच में। इंडिया और चाइना से एक जंग हो जाती है, इंडिया चाइना के बीच में वॉर हो जाती है। उससे पहले यहाँ पर इंडिया और पाकिस्तान के बीच में वॉर हो जाती है। तो दोनों इंडिया पाकिस्तान के साथ में कई वॉर हुई हैं, इंडिया और चाइना के साथ में भी वॉर हुई है, ऐसा आपको पता है। तो बोला यह गया कि नाइनटीन सिक्सटी टू की जो वॉर हुई ना, उसके बाद में पाकिस्तान के जैसे कई सारे लोग यहाँ पर इंडिया में रहा करते थे या फिर यहाँ पर चाइना के कई सारे लोग इंडिया में रहा करते थे, क्योंकि इंडिया और पाकिस्तान सॉरी चाइना और पाकिस्तान दोनों से ही युद्ध हो चुका है। तो नाइनटीन सिक्सटी टू के बाद की कहानी मैं बता रहा हूँ। तो काफ़ी सारे लोग जो है ना, उनकी प्रॉपर्टी भी हुआ करती थी इंडिया में। जब वो रह रहे थे तो उनकी प्रॉपर्टी, बड़े बड़े बंगलों वगैरह भी, कुछ लोगों के बड़े बड़े बंगलों भी हैं, है ना। अब वो क्या कर गए, उस वॉर के बाद में अपना जो भी संपत्ति थी वो सब छोड़कर अपने देश भाग गए। संपत्ति छोड़कर कोई पाकिस्तान चला गया, कोई चाइना चला गया। तो वो जो संपत्ति छोड़कर गए हैं ना, उसी संपत्ति को बोला जाता है एनिमी प्रॉपर्टी। तो एनिमी प्रॉपर्टी क्या है? Enemy property are those left behind by the people who took citizenship of Pakistan. उन्होंने जाकर नागरिकता ले ली है पाकिस्तान की और चाइना की नाइनटीन सिक्सटी टू के बाद में। ठीक है, नाइनटीन सिक्सटी टू की वॉर हुई, इंडिया पाकिस्तान की वॉर हुई, उसके बाद में कई सारे लोग यहाँ से गए और पाकिस्तान की नागरिकता ली, चाइना की नागरिकता ली, तो उनकी ज़मीन यहाँ पर रह गई है, उनका जो भी घर रह गया है वो यहाँ पर एनिमी प्रॉपर्टी कहलाता है। अब ये एनिमी प्रॉपर्टी कौन देखता है, इसके लिए कोई अलग से बॉडी बना रखी है? हाँ, उसका नाम है custodian of enemy property for India. ये एक अलग से अथॉरिटी हमने बना रखी है एक एक्ट के माध्यम से, क्योंकि इन सारी की सारी एनिमी प्रॉपर्टीज़ को मैनेज करने के लिए हमारे पास में अलग से कानून भी है। उस कानून को बोलते हैं enemy property act nineteen sixty eight, उन्नीस सौ अड़सठ का ये पूरा कानून है। अब होता क्या है कि उन्नीस सौ अड़सठ के कानून में दो हज़ार सत्रह में कुछ चेंजेस भी किए जाते हैं। तो दो हज़ार सत्रह में इसमें अमेंडमेंट किया गया और अमेंडमेंट करके इस एक्ट का नाम थोड़ा बदल जाएगा। क्या हो जाएगा? Enemy property amendment and validation act two thousand seventeen. अच्छा, दो हज़ार सत्रह में क्या बदलाव किया गया? देखो, बदलाव ये हुआ कि उन्नीस सौ अड़सठ में देखो ये कानून लेकर आया गया। काफ़ी सारे लोग यहाँ पे जब जाकर बाहर पाकिस्तान और चाइना की उन्होंने नागरिकता ले ली ना, अपनी ज़मीन छोड़ छोड़कर, उसको एनिमी प्रॉपर्टी हम लोग ने डिक्लेयर कर दिया, दुश्मन की संपत्ति डिक्लेयर कर दी। अब हुआ क्या कि जो व्यक्ति पाकिस्तान गया उसने नागरिकता ली, जो व्यक्ति चाइना गया उसने नागरिकता ली, उसके कई सारे यहाँ पर जो उत्तरदायी लोग हैं ना, यानी कि कह सकते हो उन्हीं के फैमिली के कोई लोग हैं, उनके सक्सेसर जो हैं, वो इंडिया में डिमांड करने लगे। वो कहने लगे कि ये प्रॉपर्टी हमारे बाप दादा की थी, वो चले गए, कोई बात नहीं, हम तो यहाँ पर हैं, हमें तो ये प्रॉपर्टी ये हमारी होनी चाहिए, है ना। तो ये उनकी डिमांड होने लगी। अब हुआ क्या, सरकार में कई सारे केस हो गए ऐसे ही, और कई सारे केस सुप्रीम कोर्ट में पहुँचे एनिमी प्रॉपर्टी को लेकर कि भले यहाँ पे हमारे बाप दादा चले गए हों, लेकिन हम उनके ही वंश के हैं और ये जो प्रॉपर्टी है हमारी है, तो हमें वापस से देनी चाहिए। ऐसे लोगों ने डिमांड की। अब सरकार ने सोचा कि ऐसे तो कोई ना कोई निकल कर आता रहेगा हमेशा, तो इस दो हज़ार नाइनटीन सिक्सटी वाला जो एक्ट था ना, इसमें दो हज़ार सत्रह में एक बदलाव कर दिया और बदलाव करके क्या बोल दिया गया कि जो भी पाकिस्तान और चाइना जा चुका है ना, उसका कोई भी सक्सेसर आ जाए, कोई भी उसके परिवार का इंडिया में रह रहा है, वो क्लेम नहीं कर सकता उस प्रॉपर्टी को, वो वो वाली प्रॉपर्टी नहीं मांग सकता जो उसके बाप दादा या जो भी है व्यक्ति जो छोड़कर गया था।
ठीक है, यानी कि जो व्यक्ति सक्सेसर है वो यहाँ पर उस प्रॉपर्टी को क्लेम नहीं कर सकता इंडिया के अंदर में। ये बात दो हज़ार सत्रह के अमेंडमेंट के तहत इस पर्टिकुलर एक्ट के अंदर में इंक्लूड कर दी गई। तो तब से ये एनिमी प्रॉपर्टी ही कहलाएगी, दुश्मन की संपत्ति ही कहलाएगी और ये गवर्नमेंट के अंदर में आ रही है। तो वैसे इंडिया में ऐसी कितनी प्रॉपर्टीज़ हैं, तो लमसम बताया जाता है कि nine thousand four hundred and six के पास, यानी कि नौ हज़ार चार सौ छः एनिमी प्रॉपर्टीज़ इंडिया में नज़र आती हैं, जिसमें से nine thousand two hundred and eighty यानी नौ हज़ार दो सौ अस्सी पाकिस्तानी नेशनल्स की हैं और एक सौ छब्बीस प्रॉपर्टी चाइनीज़ नेशनल्स की हैं। अच्छा, इंडिया में सबसे ज़्यादा एनिमी प्रॉपर्टीज़ कौन कौन से राज्य हैं? तो सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में है, पाँच हज़ार के आसपास, या कह सकते हो to be precise four thousand nine hundred and ninety one. Bengal के अंदर में दूसरे नंबर पर कह सकते हो सबसे ज़्यादा एनिमी प्रॉपर्टीज़ हैं, जहाँ पर two thousand seven hundred and thirty five है। फिर दिल्ली के अंदर में फोर एटी सेवन के आसपास देखने को मिलेंगी। तो टॉप पर वैसे कौन आता है? उत्तर प्रदेश आता है, जहाँ पर सबसे ज़्यादा एनिमी प्रॉपर्टीज़ हैं। अब हुआ क्या कि इन एनिमी प्रॉपर्टीज़ पर लोगों ने टेम्प्रेरी एंक्रोचमेंट बना ली है। कोई ना कोई आकर रह रहा है, ऐसे ही यहाँ पर घेर लिया उस जगह को। ऐसे कई सारे लोग होते हैं ना, खाली जगह देखी घेर लिया, तो ऐसे कई सारे लोगों ने यहाँ पर कर रखा है, है ना। और कई सारे लोग ऐसे जिन्होंने यहाँ पर इसको रेंट पर चढ़ा रखा है। हमारी सरकार ने, जो स्टेट गवर्नमेंट्स है ना, उन्होंने रेंट पर चढ़ा रखा है, कई लोगों को रेंट पर दे रखा है। तो यहाँ पे अभी क्या किया जा रहा है, उसको सर्वे को करने के बाद में उन सब एरियाज़ को खाली किया जाएगा। खाली करने के बाद में उनकी नीलामी की जाएगी, ऑक्शनिंग की जाएगी, उन एरिया को मोनेटाइज किया जाएगा ताकि वहाँ से जो पैसा है वो गवर्नमेंट थोड़ा कमा सके। ठीक है, बाकी यहाँ पर ये बताया गया काफ़ी सारे एरिया ऑक्यूपाई कर लिए गए हैं, कब्जा लिए गए हैं बहुत सारे अलग अलग ग्रुप्स के थ्रू। काफ़ी सारे माफिया और इलीगल लोगों ने भी यहाँ पर कब्जा किया है, उन सबको खाली करवाया जाएगा, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया गया। ठीक है, तो ध्यान रखना, एग्जामिनेशन में आपसे क्या पूछा जाएगा, एनिमी प्रॉपर्टीज़ के बारे में ज़रूर से पूछा जा सकता है, कौन हैंडल कर रहा है, क्या एक्ट है, क्या बदलाव हुआ है ना, कौन सा अमेंडमेंट हुआ, कौन कौन से नेशनल्स के लोग हैं जिनकी प्रॉपर्टी को एनिमी प्रॉपर्टी डिक्लेयर किया गया है, है ना। आगे आते हैं, now next article पर आते हैं। अगला आर्टिकल भी आपका एनवायरनमेंट के लिए इंपॉर्टेंट है और इकोनॉमी के पर्पज़ से भी काफ़ी ज़्यादा रेलिवेंट ये होने वाला है। क्या बात का जा, क्या बात की जा रही है? Poor testing of pashmina shawls still poses a problem. Heading ही समझा देता है पूरे आर्टिकल को कि जो पश्मीना शॉल्स है ना, अब पश्मीना शॉल क्या है, देखो कश्मीर की एक बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत फेमस शॉल है और इवन पूरे इंडिया में प्रसिद्ध नहीं है, दुनिया भर में प्रसिद्ध है। दुनिया भर में यहाँ पर पश्मीना शॉल्स के बारे में लोग जानते हैं। पश्मीना शॉल्स जो कि पश्मीना गोट से बनाया जाता है। पश्मीना जो गोट होती है ना, पश्मीना शीप होती है कह सकते हो, उसके जो बाल हैं, उसके जो फर हैं, उससे यहाँ पर इन शॉल्स को बनाया जाता है। काफ़ी गर्म शॉल्स ये माने जाते हैं। तो दुनिया भर में हम व्यापार करते हैं भारी मात्रा में, भारी मात्रा में हज़ारों करोड़ रुपए का व्यापार चलता है, एक्सपोर्ट किया जाता है इन शॉल्स को। ठीक है, लेकिन हुआ क्या है कि अभी ना जब भी इन कश्मीरी शॉल्स को एक्सपोर्ट किया जाता है तो एक टेस्टिंग होती है और वो टेस्टिंग करने का मेथड बहुत ज़्यादा कह सकते हो पुअर मेथड है, बहुत ज़्यादा ख़राब मेथड है, क्योंकि उस टेस्टिंग में इतनी प्रॉब्लम्स आ रही हैं कि उसकी वजह से जो पश्मीना शॉल पहले हम एक्सपोर्ट किया करते थे वो एक्सपोर्ट आज के समय में बहुत कम हो चुका है।
इसकी वजह से जो ये शॉल की इंडस्ट्री में करने काम करने वाले लोग हैं कश्मीर में, उनको भी प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि एक्सपोर्ट इंडिया से काफ़ी कम हो चुका है। और उसके पीछे का एकमात्र रीज़न है, रीज़न क्या है कि एक पुअर टेस्टिंग होना। क्योंकि जब भी यहाँ पर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर ये पश्मीना शॉल पहुँचेगा ना, तो एक टेस्टिंग की जाती है और टेस्टिंग के अंदर पता ये चलता है कि पश्मीना गोट के शॉल से तो बना, पश्मीना का गोट का जो हेयर है ना, जो उसके ऊपर का बाल है उससे तो बना ही है, उसके साथ साथ इसमें एक और गोट का जो फर है वो नज़र आता है। क्योंकि यहाँ पर जो टेस्टिंग की जाती है ना, मैं आपको दिखाता हूँ आर्टिकल में क्या मेंशन किया गया है। जो यहाँ पर इस पूरे आर्टिकल में परेशानी बताई जा रही है इस इंडस्ट्री में, वो है बेसिक माइक्रोस्कोप टेस्टिंग। माइक्रोस्कोप से टेस्टिंग की जाती है। अब वो माइक्रोस्कोप क्या करता है, जब भी इस शॉल के ऊपर आप माइक्रोस्कोप का यूज़ करते हो ना, तो वहाँ पे पता ये चलता है कि पश्मीना वाला जो गोट है उसके तो बालों का इस्तेमाल किया गया ही है, उसके साथ साथ तिब्बतन एंटीलोप यानी कि एक और गोट है, दूसरी प्रकार की गोट, वो भी वहीं पर पाई जाती है लद्दाख वाले रीजन में, उसका नाम है चीरू गोट। चीरू गोट के बाल का भी इस्तेमाल किया गया है। तो आप कहोगे इसमें क्या हो गया है, तो गोट का ही बाल, तो चाहे वो चीरू गोट हो चाहे वो पश्मीना गोट हो। नहीं, अब आपको यहाँ पे एक चीज़ और समझनी होगी, पश्मीना गोट तक तो चलो सही है, लेकिन चीरू गोट ना एक एंडेंजर्ड गोट डिक्लेयर कर दी गई है, जिसको हम लोग शातूश के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, इसका जो बाल है ना, अगर ये पाया जाता है किसी भी शॉल में तो उसका व्यापार नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि जो तिब्बतन एंटीलोप है ना, ये एक एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा हुआ जानवर है, यानी कि इसकी संख्या पहले से बहुत ज़्यादा खतरे में है। इसको यहाँ पर हम लोग ऑलरेडी सुरक्षा प्रोवाइड करवा रहे हैं, ठीक है। और इसका जो इसके शरीर के बाल से जो भी बना हुआ प्रोडक्ट है उसका जो व्यापार है वो पूरी तरह से बैंड है दुनिया भर में। आप उससे, उसके बाल से कोई भी बना हुआ जो प्रोडक्ट है उसका व्यापार आप कर ही नहीं सकते हो, ठीक है। तो अगर यहाँ पर उसके बाल पाए गए शॉल के अंदर में तो क्या होगा, देखो व्यापार बैंड है तो ऑब्वियस सी बात है, तो व्यापार इसका रुक जाएगा। तो ये यहाँ पर बोला गया है, ठीक है। तो ये जो टेस्टिंग है, इसी टेस्टिंग में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि बोला यह जा रहा है कि हम लोग यानी कि लद्दाख में इस वाली गोट का बाल यूज़ किया ही नहीं जाता है, ठीक है। यानी कि जो तिब्बतन एंटीलोप है उसका यू बाल यूज़ किया ही नहीं जा रहा है, केवल पश्मीना का यूज़ किया जा रहा है। लेकिन टेस्टिंग माइक्रोस्कोपिक टेस्टिंग हो रही है, उसके चक्कर में कई सारे इशूज़ आ रहे हैं। तो यहाँ पे कुछ लोगों का कहना यह है जो इस इंडस्ट्री को हैंडल करते हैं कि माइक्रो टेस्टिंग को आप हटाओ, आप टेस्टिंग का मेथड बदलो, आपको डी एन ए टेस्टिंग लेकर आना होगा। आप डी एन ए टेस्ट करो डायरेक्टली, पता चल जाएगा कौन से गोट का बाल है वो, ठीक है। तो माइक्रो टेस्टिंग हटाकर डी एन ए टेस्टिंग लाना होगा, प्लस कुछ लेटेस्ट जो मशीन्स है ना उसको यहाँ पर इंस्टॉल करना होगा श्रीनगर के अंदर में, दिल्ली के अंदर में, ताकि हम जल्दी जल्दी इसकी टेस्टिंग करके जल्दी जल्दी इसको एक्सपोर्ट कर सकें। नहीं तो फिर एक्सपोर्ट का मामला घट चुका है। यहाँ पर बोला जा रहा है दो हज़ार अठारह उन्नीस में तीन सौ पाँच रुपये का शॉल हम लोगों ने, तीन सौ पाँच रुपये नहीं, तीन सौ पाँच करोड़ रुपये का हम लोगों ने शॉल एक्सपोर्ट किया था दो हज़ार अठारह उन्नीस में, जबकि एक्सपोर्ट दो हज़ार उन्नीस बीस में कम होकर दो सौ बहत्तर करोड़ हो गया, दो हज़ार बीस इक्कीस में एक सौ बहत्तर, फिर उसके बाद में दो हज़ार इक्कीस बाईस में एक सौ छियासठ। मतलब हर साल इस शॉल का जो एक्सपोर्ट है वो लगातार ख़त्म होता चला गया, कम होता चला गया। उसके पीछे का रीज़न यही है कि बार बार बोला जा रहा है जो शातूस है इसी के बाल का इस्तेमाल किया गया, यानी कि ये जो दूसरी वाली गोट है ना तिब्बतन एंटीलोप चीरू गोट, इसके बाल का यूज़ किया गया है, इस वजह से इसका जो ट्रेड वगैरह है वो नहीं हो सकता। तो पिछले पाँच सालों में बार बार इस शॉल के ऊपर यही उंगली उठी है, जिसके चक्कर में इसका एक्सपोर्ट काफ़ी डाउन हो चुका है। आज से कई साल पहले यहाँ पर चीरू गोट का बाल से बना हुआ शॉल बेचा जाता था, बट इसकी पॉपुलेशन जैसी ख़त्म होनी स्टार्ट हुई है, बहुत कम ही इसकी पॉपुलेशन बची है, तब से ही कह सकते हो दो हज़ार दो से यहाँ पर कश्मीर में चीरू गोट से जो शॉल बने हुए हैं ना उसको बैन कर दिया गया है और शॉल बनाना भी बैन कर दिया गया है कि आप चीरू गोट से शॉल नहीं बना सकते। तो लोगों का कहना यह है कि कभी कभी क्योंकि एक ही पर्टिकुलर रीजन है जहाँ पर चीरू गोट भी पाई जाती है, भले इनकी संख्या कम हो बट पाई जाती हैं, और पश्मीना गोट भी पाई जाती हैं, दोनों लद्दाख में पाई जाती हैं, साथ में ही रहती हैं, ठीक है। तो कभी कभी होता यहाँ पर यह है कि बालों का मिक्सचर ज़रूर देखने को मिल जाता है, बाल आपस में मिक्स ज़रूर हो जाते हैं, ऐसा यहाँ पर बोला गया, ठीक है। पश्मीना और शातूस के बाल मिक्स ज़रूर हो जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि हम लोग शातूस के बाल निकालते हैं। तो इस वजह से माइक्रोस्कोप टेस्टिंग की बजाय आपको क्या करना होगा, डी एन ए टेस्टिंग करो, सीधा सीधा डी एन ए टेस्ट करो। डी एन ए टेस्टिंग से पता चल जाएगा कि हाँ किस गोट का वो हेयर है, ठीक है, और काम भी जल्दी होगा और जो एक्सपोर्ट है वो भी हम लोग यहाँ पर संभाल पाएंगे। I hope guys आपको यहाँ पर ये चीज़ अच्छे से क्लियर हो चुकी होगी। अब सवाल ये उठता है, क्या ये आर्टिकल पढ़ना ज़रूरी था? ये तो कुछ काम का लग नहीं रहा है। देखो बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। क्वेश्चन आपसे बन सकता है, कैसे बनेगा मैं आपको समझाता हूँ। पहली चीज़ तो आपको पश्मीना वूल के बारे में ज़रूर से पता होना चाहिए, जिस ऊन से, क्योंकि उसके बाल से ऊन बनाया जाएगा, उसी से यहाँ पर जो शॉल वगैरह है वो बनाए जा रहे हैं। तो पश्मीना एक प्रकार का कश्मीरी वूल है, क्योंकि कश्मीर के अंदर में ये पाया जाता है, क्योंकि ये जो गोट है पश्मीना गोट, ये कश्मीर में ही पाई जाती है। इसी गोट से यहाँ पर ये वूल मिलता है और इसी वूल से यहाँ पर ये शॉल बनाए जाते हैं। ये जो शॉल है ना, इसको कभी कभी हम लोग शाहमीना के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, ध्यान रखना। अब होता यहाँ पर यह है कि इन शॉल को कौन बनाता है, तो इन शॉल को बनाया जाता है चांगपा कम्युनिटी के थ्रू। जो चांगपा कम्युनिटी है ना, वही यहाँ पर इन पश्मीना गोट को पालते हैं, वही यहाँ पर इसको प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। चांगपा कम्युनिटी सब लद्दाख में पाई जाती हैं, ध्यान में रखना है। ये गोट भी यहाँ पे लद्दाख कश्मीर में पाई जाती हैं। अब जब बात करते हैं पश्मीना गोट की, ठीक है, उस गोट की जिसके बाल से इसको बनाया जाता है, तो उस गोट को हम लोग यहाँ पर चांगथांगी या पश्मीना गोट दोनों के नाम से जानते हैं। ये एक स्पेशल ब्रीड की गोट है, ठीक है। इसकी जो ब्रीड है अपने आप में स्पेशल है, जो कि बेसिकली लद्दाख वाले रीजन में, जम्मू और कश्मीर वाले रीजन में पाई जाती है, ध्यान में रखना। उसके बाद में इसको, इस गोट को पाला जाता है, बड़ा किया जाता है, ताकि यहाँ पर इससे जो कश्मीरी वूल है वो निकाला जाए और उस वूल से यहाँ पर शॉल्स वगैरह बनाए जाएँ, क्योंकि आप समझ रहे हो इस शॉल की वैल्यू कितनी ज़्यादा है। इवन यहाँ पर दुनिया भर की जो कंट्रीज़ है वो यहाँ पर इस शॉल की डिमांड करती हैं, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। चांगपा जो कम्युनिटी है वो यहाँ पर ये सारा काम कर रही है। अब बात करते हैं पश्मीना शॉल की, ठीक है। अब उस वूल से जो शॉल बन रहा है उसकी बात कर रहे हैं। शॉल जो है ना, कह सकते हो एक अलग ही वैरायटी का, यूनिक वैरायटी का ये शॉल नज़र आता है, जो कि चांगथांगी गोट से यहाँ पर बनता है। हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, जिसको हम लोग पश्मीना गोट के नाम से भी जानते हैं। इसका यूज़ किया जाता है शॉल के लिए। इसके बाल काटेंगे धीरे धीरे नेचुरली तरीके से, यहाँ पर इसके जो बाल हैं ऊपर जो फर है वो वापस से ग्रो हो जाता है कुछ ही टाइम में, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया गया।
ठीक है। और ये जो शॉल है केवल पश्मीना वूल का यूज़ किया जाता है, यहाँ पर शातूस वूल का यूज़ नहीं किया जाता है। पहले शातूस वूल का यूज़ किया जाता था क्योंकि शातूस शॉल आपको पता है वो तिब्बतन एंटीलोप से बनता है, बट तिब्बतन एंटीलोप ख़त्म होने की वजह से अब यहाँ पर हम लोग इस शॉल का यूज़ नहीं करते, केवल पश्मीना वूल का यूज़ करते हैं, जैसा अभी हमने डिस्कस किया। तो सवाल बनने के चांसेस हैं, बिल्कुल है। देखो दो हज़ार चौदह में UPSC ने इसी प्रकार का एक प्रश्न पूछ लिया था। प्रश्न क्या था? With reference to Changpa community, यानी इंडिया के अंदर जो चांगपा कम्युनिटी पाई जाती है, चांगपा कम्युनिटी के रेफरेंस में आपको तीन स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट, जो चांगपा कम्युनिटी है वो ज़्यादातर उत्तराखंड राज्य में रहती है। दूसरा स्टेटमेंट, ये लोग पश्मीना जो गोट है उसको पालते हैं और उससे जो ऊन है वो निकालते हैं। तीसरा स्टेटमेंट, इन लोगों को यानी चांगपा कम्युनिटी को शेड्यूल्ड ट्राइब्स की कैटेगरी में रखा गया है। तो कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही है? दूसरा और तीसरा स्टेटमेंट सही है, पहला स्टेटमेंट गलत है क्योंकि ये उत्तराखंड नहीं लद्दाख और जम्मू कश्मीर के अंदर में पाई जाती हैं। दूसरा स्टेटमेंट करेक्ट इसलिए है क्योंकि यहाँ पर ये लोग पश्मीना गोट को पालते हैं, उससे वूल निकाल कर उसका शॉल वगैरह बनाते हैं। तीसरा स्टेटमेंट भी सही है क्योंकि यहाँ पर इन कैटेगरीज को शेड्यूल्ड ट्राइब की कैटेगरी में रखा गया है। तो that is why इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा option number B two and three. ठीक है, तो ये यहाँ पर आपका उत्तर हो गया और ये आपका प्रश्न हो गया। ठीक है, आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। एक छोटा सा आर्टिकल आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा और इसी वजह से मैंने आज आप लोगों को मैप में रोमानिया को देखने के लिए बोला है। क्यों? क्योंकि न्यूज़ में है। इंडिया और रोमानिया दोनों ने मिलकर डिफेंस कॉपरेशन को लेकर ऑलरेडी जो कुछ अग्रीमेंट्स है वो साइन कर लिए हैं, यानी कि ये दोनों देश मिलकर डिफेंस वाले सेक्टर में साथ मिलकर काम करने वाले हैं। तो जो डिफेंस कॉपरेशन अग्रीमेंट है वो इंडिया रोमानिया के बीच में अभी एक सप्ताह पहले ऑलरेडी साइन किया गया है। बोला यह जा रहा है डिफेंस कॉपरेशन के साथ साथ में और भी बहुत सारे टॉपिक्स हैं जिसको लेकर ये अग्रीमेंट साइन करे गए, जैसे कि डिफेंस के साथ साथ मेडिसिन फील्ड में, scientific research, cyber defence, technology research और डेवलपमेंट की फील्ड में यहाँ पर ये अग्रीमेंट साइन करे गए हैं। उसके साथ साथ बोलते हैं यहाँ पर कि कुछ और टॉपिक्स के ऊपर भी जो मैटर्स है वो डिस्कस करे गए हैं, जैसे कि cyber defence, training, education, communication, informatic, military medicine, scientific research in the field of defence. ये सारे टॉपिक्स हैं जिसको लेकर अभी इन्होंने अग्रीमेंट साइन किए हैं। तो ज़्यादा कोई डिटेलिंग नहीं है, बट खाली इतना ही ध्यान रखना कि हाँ इंडिया रोमानिया के बीच में डिफेंस को लेकर यानी कि साथ मिलकर डिफेंस के पर्पज़ से ये कोऑपरेट करेंगे और अपने रिलेशंस को, खासकर डिफेंस रिलेशंस को मजबूत करेंगे। That is why इन दोनों के बीच में कुछ अग्रीमेंट को साइन किया गया और इसकी वजह से रोमानिया के बारे में आपसे एग्जामिनेशन में पूछा भी जा सकता है, तो आपको ज़रूर से पता होना चाहिए कि इसकी लोकेशन एग्जैक्टली कहाँ पर है। ठीक है, तो आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। ना आज आपको पता है संडे है, तो संडे जो है ना उस दिन भी हम न्यूज़पेपर कवर करते हैं, जबकि काफ़ी से लोग न्यूज़पेपर नहीं कवर करते हैं क्योंकि संडे में एडिटोरियल नहीं आता है, टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट नहीं आता है। लेकिन इन दोनों की जगह एक और महत्वपूर्ण पेज आता है साइंस एंड टेक का। तो the Hindu newspaper में हर संडे साइंस एंड टेक्नोलॉजी का एक पेज आता है, हम लोग उसे हर संडे डिस्कस भी करते हैं। तो आज भी साइंस एंड टेक पर दो इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं।
दोनों आपके G S paper number two के लिए रेलिवेंट हैं, खासकर हेल्थ के पर्पज़ से। यहाँ पर बात की गई है एक बीमारी काला अज़र के बारे में, यानी जिसको हम ब्लैक फीवर के नाम से जानते हैं। नीचे यहाँ पर आप देख पाओगे साइंस एंड टेक में ही मार्बर्ग वायरस के बारे में डिस्कशन किया गया है, जो कि अभी हम कुछ दिन पहले ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। ठीक है, चलो अब पहले हम लोग इस वाले आर्टिकल को कवर करते हैं। यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, जो आई ए सी एस है। अब सर ये आई ए सी एस क्या है? यह है Indian Association for the Cultivation of Science. तो इन्होंने यहाँ पर एक चीज़ डेवलप कर ली है, एक कह सकते हो लिक्विड सा है चीज़ यहाँ पर डेवलप की गई है, जिसको नाम दिया गया है क्विनोलिन डेरिवेटिव। जो क्विनोलिन डेरिवेटिव है ना, ये कहीं ना कहीं इस काला अज़र जैसी बीमारी को ठीक कर सकती है। देखो काला अज़र बेसिकली हम लोग ब्लैक फीवर को बोलते हैं, एक खतरनाक बीमारी है। इससे इंडिया में कह सकते हो, इंडिया के साथ साथ काफ़ी सारी जो अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं वहाँ सभी जगह पर बहुत सारे जो लोग हैं वो कहीं ना कहीं अपनी जान दे देते हैं इस बीमारी की वजह से। तो ऐसी कंडीशन हो जाती है जब भी किसी व्यक्ति को काला अज़र जैसी बीमारी पकड़ती है तो। तो काला अज़र इंडिया के अंदर भी काफ़ी बड़े लेवल पर है और इंडिया में केवल चार राज्यों में सबसे बड़े स्तर पर ये बीमारी फैलती हुई नजर आएगी। चार राज्य कौन कौन से हैं? बिहार, बिहार के तैंतीस डिस्ट्रिक्टों में ये बीमारी फैली हुई है, झारखंड के चार डिस्ट्रिक्ट में फैली हुई है, वेस्ट बंगाल के ग्यारह डिस्ट्रिक्ट में, उत्तर प्रदेश के छः डिस्ट्रिक्ट में फैली हुई है। तो वैसे अगर हम राज्यों की बात करें तो बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश, ये चार राज्य हैं जहाँ पर काला अज़र बीमारी का सबसे बड़ा प्रकोप आपको देखने को मिल जाता है। लेकिन हुआ क्या है कि कई बार ना बोला यह जाता है कि काला अज़र बीमारी को ठीक करने के लिए बहुत सारी दवाइयाँ खाओ, दवाइयाँ खा के ठीक हो जाएगा। लेकिन बोला यह गया कि दवाइयाँ खाने के बाद भी जो काला अज़र बीमारी काफ़ी ख़तरनाक हो जाती है। ख़तरनाक ऐसे हो जाती है कि कई बार यहाँ पर हम लोगों ने ये देखा है कि कई लोगों को ऐसा इन्फेक्शन हो रहा है काला अज़र का जिसको ड्रग रेजिस्टेंट काला अज़र इन्फेक्शन बोला गया है। ड्रग रेजिस्टेंट मतलब समझ रहे हो कि ऐसा इन्फेक्शन हो गया कुछ लोगों को कि उनको कितनी भी दवाइयाँ दो वो दवाइयाँ उन पर असर ही नहीं कर रही हैं, वो इस बीमारी को ठीक ही नहीं कर पा रही हैं। यानी कि दवाई के प्रति यहाँ पर वो पूरा की पूरी बीमारी, वो जो इन्फेक्शन है वो रेजिस्टेंट हो चुका है, है ना। आप कुछ भी दवाइयाँ यूज़ कर लो नहीं ठीक होगा। तो ये जो रेजिस्टेंट, ड्रग रेजिस्टेंट वाला इन्फेक्शन है ना, इसको ठीक करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पर दवाई ही नहीं काम कर रही है। तो इसलिए यहाँ पर एक चीज़ यहाँ पर बनाई गई जिसको नाम दिया गया केनोलिन। क्या नाम दिया गया है? Quinoline derivative. तो क्विनोलिन डेरिवेटिव जो है ना, इसके अंदर ताकत है कि ये ड्रग रेजिस्टेंट, यानी कि अगर ये बीमारी है ड्रग रेजिस्टेंट वाली जिस पर दवाइयों का असर भी नहीं हो रहा है, उसको भी ठीक कर सकता है ये क्विनोलिन डेरिवेटिव। तो इस वजह से यहाँ पर ये चर्चा में है। अब ये क्विनोलिन डेरिवेटिव है क्या, वो थोड़ा डिस्कस करते हैं। तो जो क्विनोलिन है ना, ये बेसिकली यहाँ पर एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है। ये इसका जो केमिकल फार्मूला है वो क्या है, C nine H seven N करके यहाँ पर इसका एक केमिकल फार्मूला है। ये कलरलेस हाइग्रोस्कोपिक लिक्विड है। क्या? एक कलरलेस लिक्विड है, लिक्विड आपको ये देखने को मिलेगा। अगर सनलाइट में इसको रखा जाए तो कहीं ना कहीं यहाँ पर ये येलो सा हो जाता है और धीरे धीरे यहाँ पर ये ब्राउन कलर का होने लगता है। प्लस यहाँ पर स्लाइटली सॉल्यूबल है, यानी कि अगर आप ठंडे पानी में डालोगे तो थोड़ा थोड़ा घुलता है, लेकिन अगर आप यहाँ पर हॉट वाटर में डालोगे तो वहाँ पर भी डिजॉल्व हो जाता है ये, ठीक है।
तो वैसे यहाँ पर एक डेरिवेटिव बनाया गया है जो कि क्या करेगा, वो हमें काला अज़र से बचाने का काम करेगा। कुछ ऐसा काला अज़र वाला इन्फेक्शन जिसके ऊपर दवाइयाँ भी काम नहीं कर रही हैं। अब काला अज़र के बारे में थोड़ी बहुत बातें हम डिस्कस करेंगे जो कि एग्जाम के लिए थोड़ी रेलिवेंट हैं। कितनी रेलिवेंट है वो अभी आपको मैं दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो कॉन्टेक्स्ट क्या था, देखो अभी रिसेंटली भी ये न्यूज़ में था, क्योंकि लगभग मेरे ख्याल से अट्ठारह या इक्कीस जनवरी को अभी दो हज़ार तेईस में चर्चा में था। चर्चा में क्यों था? क्योंकि काला अज़र के जो केसेस हैं इंडिया में वो थोड़े से कम होने स्टार्ट हो गए थे। अट्ठानवे पॉइंट सात परसेंट से केसेस कम हुए थे, क्योंकि दो हज़ार सात और दो हज़ार बाईस को कंपेयर किया गया था तो पता यह चला है कि दो हज़ार सात में लगभग चौवालीस पैंतालीस हज़ार के आसपास काला अज़र के केसेस हुआ करते थे, जो कि यहाँ पर दो हज़ार बाईस में यानी ट्वेंटी ट्वेंटी टू के अंदर में काफ़ी कम हो गए, आठ सौ चौंतीस के आसपास देखने को मिले, यानी हज़ार के आसपास केसेस निकल कर आए। और अभी इंडिया में चार राज्य ऐसे हैं जहाँ पर सबसे ज़्यादा काला अज़र के केसेस नज़र आएंगे, जैसे बिहार, उत्तर प्रदेश, झारखंड और वेस्ट बंगाल। यहाँ पर कह सकते हो कि हर दस हज़ार में से एक व्यक्ति को यहाँ पर काला अज़र देखने को मिल जाएगा, और उससे भी मतलब कि एक व्यक्ति से भी कम व्यक्ति को यहाँ पर ही काला अज़र के केसेस निकल कर आते हैं। लेकिन सिचुएशन अभी भी जो ख़राब है ना, वो झारखंड के कुछ एरियाज़ में थोड़ी ज़्यादा ख़राब देखने को मिलेगी इस बीमारी को लेकर। अब समझते हैं इस बीमारी के बारे में। तो काला अज़र को हम अलग अलग नाम से भी जानते हैं, यानी एग्जामिनेशन में आपसे विसरल लेशमैनियासिस करके पूछ लिया जाए या ब्लैक फीवर करके पूछ लिया जाए या डमडम फीवर करके पूछ लिया जाए, तो ध्यान रखना तीनों के तीनों जो ये बीमारी है वो काला अज़र से रिलेटेड है, ठीक है। इसको हम लोग काला अज़र बोलते हैं। नाउ यहाँ पर ना आप देखोगे तो ये एक डेडली डिजीज़ है, यानी जानलेवा बीमारी है, जो कि क्या करती है डायरेक्टली खासकर अफ्रीका, एशिया और लैटिन अमेरिका के जो लोग हैं ना, जो खासकर थोड़े गर्म एरिया में रह रहे हैं, उनको बुरी तरह से ये अफेक्ट करती है, ठीक है। उसके बाद में जो डिजीज़ है, मैंने आपको बोला ना कि ये एक जान भी ले सकती है इंसान की अगर उसको प्रॉपरली ट्रीटमेंट ना किया जाए तो। अब दुनिया भर में क्या स्टेटस है बीमारी को लेकर ये डिस्कस करते हैं। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अकॉर्डिंग बात करें तो काला अज़र दुनिया में सेकेंड डेडलीएस्ट पैरासिटिक डिजीज़ आपको देखने को मिलेगी। और नवंबर दो हज़ार बाईस तक का आप डेटा देखोगे तो दुनिया भर में जो नवासी परसेंट काला अज़र बीमारी के जो केसेस निकल कर आए हैं वो केवल आठ देशों से निकल कर आए हैं। उन आठ देशों का नाम है Brazil, Eritrea, Ethiopia, India, Kenya, Somalia, South Sudan, Sudan. यानी बाकी सारी अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं और एक इंडिया है और एक साउथ अमेरिका की कंट्री है जहाँ पर सबसे ज़्यादा आप देख पाओगे ये काला अज़र के केसेस निकल कर आए। इवन जो ये नवासी परसेंट केसेस दुनिया भर में देखने को मिलेंगे ना, इसमें से ग्यारह परसेंट तो केवल और केवल इंडिया से निकल कर आए हैं, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया गया है। और इंडिया में नब्बे परसेंट जो केसेस निकले हैं वो बिहार और झारखंड से निकले हैं, ऐसा यहाँ पर बोला गया। सवाल यह है ये बीमारी होती कैसे और फैलती कैसे? आपने सैंड फ्लाई का नाम सुना होगा, तो जो सैंड फ्लाई है ना वो यहाँ पर इस बीमारी को फैलाती है।
और एक इंसान से दूसरे इंसान में भी यहाँ पर ये बीमारी सैंड फ्लाई की मदद से फैलती है। सैंड फ्लाई यहाँ पर एक को काटेगी फिर दूसरे को काटेगी, तो ये बीमारी फैलती हुई चली जाएगी। सैंड फ्लाई मक्खियों जैसी होती है, आपने देखा होगा कभी कभी हरी कलर की जो मक्खी है ना, है ना, अगर हम हिंदी में बोलें तो मरी मक्षिकाओं यहाँ पर बोला जाता है उसको, तो उसकी वजह से यहाँ पर जो बीमारी है वो फैलती हुई नज़र आती है। मक्खी जैसी यहाँ पर ये सैंड फ्लाई आपको ये नज़र आएगी। ठीक है, आगे आते हैं। तो काला अज़र बीमारी इसी से फैलती है। साइन और सिम्टम क्या नहीं, अगर किसी को ये हो जाए तो क्या लक्षण दिखाई पड़ेंगे? पहली बात उसको बुखार आएगा, उसका वज़न घटने लगेगा, उसके बॉडी में ब्लड की कमी होने लगेगी, लीवर और जो स्प्लीन का साइज़ है वो बढ़ने लगेगा, सूजन आने लगेगी उसके अंदर में। और इसको रोका कैसे जा सकता है? तो पहली बात, अगर इस बीमारी से बचना है ना, तो पहली बात आपको जो सैंड फ्लाइज है, जो ये मक्खियाँ हैं ना, इनकी ब्रीडिंग साइट्स को कम करना होगा, यानी कि इनको पैदा होने से रोकना होगा, तभी हम यहाँ पर लोगों को सैंड फ्लाई के काटने से रोक सकते हैं। ठीक है, क्योंकि यही जो सैंड फ्लाई है यही यहाँ पर इस बीमारी को फैलाती है। तो इसके लिए क्या इस्तेमाल कर सकते हो? कीड़े मारने के लिए जो इंसेक्टिसाइड यूज़ किया जाता है उसका यूज़ कर सकते हो, आप मच्छरदानी का यूज़ कर सकते हो, है ना, कुछ रेपेलेंट्स का यूज़ कर सकते हो। तो अपने हाउस की कंडीशन आपको इंप्रूव करनी होगी, साफ़ सफाई रखनी होगी, ताकि जो ये सैंड फ्लाई है इसको दूर से दूर रखा जा सके। जितना दूर रहेगी उतना ज़्यादा अच्छा है, उतनी ज़्यादा काला अज़र बीमारी का जो डर है वो कम रहेगा। बाकी इसके ट्रीटमेंट की बात करें तो काला अज़र का जो ट्रीटमेंट है वो क्या है, इसमें कुछ दवाइयों का यूज़ किया जाता है। कुछ दवाइयों के नाम भी दिए गए हैं, जैसे सोडियम स्टीबोग्लूकोनेट करके एक नाम दिया गया है, दूसरा यहाँ पर मैग्लूमाइन एंटीमोनेट करके नाम दिया गया है। ये कुछ यहाँ पर दवाइयाँ हैं जो कि काला अज़र को ठीक करने के लिए थोड़ी बहुत कारगर साबित मानी जाती हैं। अब काला अज़र को टैकल करने के लिए कुछ अलग अलग इनिशिएटिव उठाए गए हैं दुनिया भर में, इंडिया के अंदर में। जैसे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने दो हज़ार इक्कीस से लेकर दो हज़ार तीस तक का एक पूरा रोड मैप तैयार किया है कि इन दस सालों के अंदर में हम लोग काला अज़र के साथ साथ और भी कई सारी बीमारियों को पूरी तरह से ख़त्म करने का टारगेट रखते हैं। इंडिया की अगर हम लोग बात करें तो भारत ने भी कई सारे अलग अलग प्रकार के इनिशिएटिव उठाए हैं। हमारी केंद्र सरकार ने कई सारे कदम उठाए हैं काला अज़र को ख़त्म करने के लिए, जैसे पक्के घर बनाने की कोशिश की है, पी एम आवास योजना स्टार्ट किया है, इलेक्ट्रिफिकेशन स्टार्ट किया है, टेस्टिंग, ट्रीटमेंट, ये सारी चीज़ें यहाँ पर की जा रही हैं ताकि काला अज़र जैसी बीमारी को टैकल किया जा सके। उसके साथ साथ एक नेशनल काला अज़र एलिमिनेशन प्रोग्राम भी हम लोगों ने स्टार्ट किया है ना। तो इस प्रोग्राम को अगेन यहाँ पर इसका टारगेट था कि काला अज़र को हम एलिमिनेट कर सकें इंडिया के अंदर में। दो हज़ार दस तक ऐसा हो नहीं पाया, अभी भी यहाँ पर बीमारी फैल रही है। इवन यहाँ पर भारत ने दो देशों के साथ में एक अग्रीमेंट साइन किया जिसको हम लोग tripartite memorandum of understanding agreement बोलते हैं। तो वो दो देश कौन कौन से थे? बांग्लादेश और नेपाल। इन दोनों देशों के साथ में हम लोगों ने अग्रीमेंट साइन किया था ताकि हम काला अज़र को पूरी तरह से ख़त्म कर सकें। तो इसमें ध्यान क्या रखना है, देखो दो हज़ार सत्रह में आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया था, इसके बेसिस पर आप चीज़ों को ध्यान में रख सकते हो। दो हज़ार सत्रह में जीका वायरस के बारे में ये सवाल पूछा गया। जीका वायरस को लेकर आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि ट्रॉपिकल रीजन में जो जीका वायरस वाली बीमारी है ये उसी मच्छर से फैलती है जिस मच्छर से डेंगू फैलता है। दूसरा स्टेटमेंट, जो जीका वायरस है ना, ये जो बीमारी है ये सेक्सुअल ट्रांसमिशन से भी यहाँ पर फैलती है।
यानी जो सेक्सुअल ट्रांसमिशन है जीका वायरस का वो भी यहाँ पर पॉसिबल है। तो बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। नीचे आपको ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसका सही उत्तर है option number C, both one and two. दोनों के दोनों ऑप्शन आपको करेक्ट देखने को मिलेंगे, क्योंकि जीका वायरस भी यहाँ पर एक ऐसी बीमारी है जो मच्छर से फैलती है और वो मच्छर जो कि यहाँ पर डेंगू को फैलाता है, और सेक्सुअली ट्रांसमिशन भी यहाँ पर इस वायरस का पॉसिबल है। तो आपसे भी यहाँ पर क्वेश्चन बन सकता है कि ये काला अजर कौन किस किससे फैलता है, तो सैंड फ्लाई से फैलता है, ध्यान रखना। ट्रांसमिशन पॉसिबल है बिल्कुल, यहाँ पर जो ये सैंड फ्लाई है ये अगर काटती है तो इसका जो ट्रांसमिशन है वो पॉसिबल आपको देखने को मिल जाता है। ठीक है, नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगले आर्टिकल में ज़्यादा कुछ खास नहीं है, फटाफट रिवीजन करेंगे क्योंकि हम पहले यहाँ पर इसके बारे में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। मैं दो बार ये आर्टिकल आपको पढ़ा चुका हूँ इसी महीने में। ठीक है, मार्बर्ग वायरस के बारे में चर्चा की जा रही है। तो कुछ अफ्रीकन कंट्रीज़ है जहाँ पर ये जो वायरस है मार्बर्ग वायरस का आउटब्रेक नज़र आया है। जैसे इक्वेटोरियल गिनी नाम का एक देश है, वहाँ पर मार्बर्ग वायरस निकल कर आया। तांजानिया नाम का एक कंट्री है, वहाँ पर भी मार्बर्ग वायरस का आउटब्रेक हुआ है रिसेंटली। इस वजह से यहाँ पर मार्बर्ग वायरस चर्चा में है। तो इसी के बारे में समझाया गया कि मार्बर्ग वायरस क्या है, नया आउटब्रेक क्या है, चिंता वाली बात क्या है, सर्विलांस क्या कर रहे हैं, कैसे टैकल कर सकते हैं, वो चीज़ें यहाँ पर समझाई गई हैं। आओ एक एक करके लिखित में मैं आपको सारे के सारे जो पॉइंट्स हैं वो प्रोवाइड करवा रहा हूँ। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने हाल ही में बोला था इक्वेटोरियल गिनी नाम का जो कंट्री है, ये एक अफ्रीकन कंट्री है, वहाँ पर पहली बार एक फर्स्ट आउटब्रेक हुआ है मार्बर्ग वायरस का। ठीक है, और अभी फिर उसके बाद में इक्वेटोरियल गिनी के बाद में जो दूसरा देश था वो था तांजानिया, जिसके अंदर में ये मार्बर्ग वायरस फैलता हुआ नजर आया। मतलब धीरे धीरे अफ्रीकन कंट्रीज़ में ये मार्बर्ग वायरस फैलता हुआ नजर आ रहा है। तो मार्बर्ग वायरस क्या है, देखो इसको हम लोग मार्बर्ग हेमोरेजिक फीवर के नाम से भी जानते हैं। तो इसमें एक ख़तरनाक सा बुखार होता है जो कि इंसान की जान ले लेता है। Marburg virus disease Marburg virus की वजह से होती है, नाम ही इसका मार्बर्ग वायरस है तो इस वायरस की वजह से होती है। सवाल यह है कि ये वायरस आता कहाँ से है, तो ये वायरस फैलाता है एक बैट यानी चमगादड़। तो यहाँ पर एक अफ्रीकन बैट है, उसकी वजह से यहाँ पर ये वायरस फैलता है। उस अफ्रीकन बैट का जो साइंटिफिक नेम है वो क्या है, राउजेटस एजेप्टिकस, इसका ये साइंटिफिक नेम है। ये जो मार्बर्ग वायरस है ये सबसे पहली बार कहाँ पे पाया गया था, तो सबसे पहली बार ये पाया गया था जर्मनी के अंदर में। अच्छा, अब आप कहोगे इसका नाम मार्बर्ग क्यों रखा गया, क्योंकि जर्मनी के अंदर में एक जगह का नाम है मार्बर्ग, ठीक है, और फ्रैंकफर्ट। तो मार्बर्ग के अंदर सबसे पहली बार ये वायरस की पहचान की गई, इस वजह से इसका नाम भी मार्बर्ग वायरस रख दिया गया। फिर जर्मनी के बाद में धीरे धीरे बेलग्रेड, युगोस्लाविया जो आज के समय पर सर्बिया के नाम से जाना जाता है, इन सभी एरिया के अंदर ये जो वायरस है वो धीरे धीरे फैलता हुआ चला गया और अब अफ्रीकन कंट्रीज़ के अंदर काफ़ी तेज़ी से फैलता है। सवाल यह है कि इस वायरस का ट्रांसमिशन कैसे होता है, यानी कि क्या एक पर्सन से दूसरे पर्सन में फैल सकता है? बिल्कुल ये ट्रांसमिट हो सकता है। इस चमगादड़ से पहले तो ये इंसान में फैलता है, फिर इसके बाद में यहाँ पर ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन भी इसका पॉसिबल नज़र आता है। प्लस उसके बाद में खतरनाक बात यहाँ पर यह कि एक इंसान को अगर हो जाए तो फिफ्टी परसेंट चांसेस है कि उसकी मृत्यु हो सकती है। ठीक है, तो कहीं ना कहीं थोड़ा ख़तरनाक माना जाता है। बाकी इसका ट्रीटमेंट क्या है, इसका उपाय क्या है, तो कोई भी प्रॉपर इसका स्पेसिफिक ट्रीटमेंट नहीं है, बस खाली आप सपोर्ट करने के लिए उसको कुछ थेरेपी दे सकते हो, उसके बॉडी में जो इलेक्ट्रोलाइट ख़त्म हो गए हैं उसको रिप्लेस कर सकते हो, ऑक्सीजन का सप्लीमेंट दे सकते हो, है ना, कुछ यहाँ पर ब्लड वगैरह उसको प्रोवाइड करवाया जा सकता है ताकि उसका जो सर्वाइवल रेट है नहीं थोड़े समय तक उसको जीवित रखा जा सके। इसके ऊपर हम मेजर फोकस कर सकते हैं।
ठीक है, क्योंकि एक प्रकार का बुखार है जिसको हम लोग वायरल हेमोरेजिक फीवर के नाम से जानते हैं। तो ये बुखार कहीं ना कहीं इंसान के लिए काफ़ी बड़ा जानलेवा साबित होता है, क्योंकि इस बुखार की वजह से कह सकते हो बॉडी के अंदर में काफ़ी सारे जो ऑर्गन्स है वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाते हैं, डैमेज हो जाते हैं। हमारी बॉडी सही से काम नहीं कर पाती, हमारे ऑर्गन सही से काम नहीं कर पाते हैं। इवन जो हमारा कार्डियोवास्कुलर सिस्टम है, यानी हार्ट जो सिस्टम है पूरा का पूरा हार्ट सिस्टम, वो ख़त्म होने लगता है, वो डैमेज होने लगता है। ठीक है, तो वो चीज़ यहाँ पर मेंशन की गई है। और ज़्यादातर यहाँ पर इस बुखार की जो दवाई है वो कोई है ही नहीं, कोई वैक्सीन वगैरह अवेलेबल नहीं है जो कि इसको ठीक कर सके। ये थोड़ा सा यहाँ पर इसकी एक चिंताजनक बात आपको देखने को मिल जाएगी। तो ये था मार्बर्ग वायरस आउटब्रेक को लेकर। बाकी यहाँ पर ये जो इशू है ये हम डिस्कस कर ही चुके हैं काला आज़ार को लेकर, सवाल कैसे बन सकता है वो मैं आपको समझा ही चुका हूँ। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। Now next article आपको ये देखने को मिलेगा, इसको आप G S paper number two international relation से लिंक कर सकते हो। तो इंडिया और मलेशिया दोनों के दोनों अब जो व्यापार करेंगे वो रूपी में करेंगे, ऐसा यहाँ पर आर्टिकल में मेंशन किया गया है। आपने देखा पिछले साल दो हज़ार बाईस में रशिया यूक्रेन का वॉर स्टार्ट हुआ और रशिया यूक्रेन के वॉर के बाद में आप देखोगे कि रशिया के ऊपर ढेर सारे सैंक्शन लगा दिए गए। रशिया सही से किसी देश के साथ में अभी व्यापार कर नहीं पाता है, है ना, क्योंकि इसको स्विफ्ट से भी बाहर निकाल दिया गया था, तो ये डॉलर वगैरह का यूज़ भी नहीं कर पाता है। तो जिसके बेसिस पर आप कह सकते हो एक नया कॉन्सेप्ट हम लोग लेकर आए, यानी कि ऐसे कॉन्सेप्ट नोस्त्रो वोस्त्रो जिसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है। और यहीं पर एक और स्पेशल कॉन्सेप्ट आ चुका है जिसको हम लोग स्पेशल वोस्त्रो अकाउंट के नाम से जानते हैं। किस नाम से? स्पेशल रूपी वोस्त्रो अकाउंट के नाम से, एस आर वी कह लो या एस वी आर कह लो, ठीक है। अब ये वोस्त्रो अकाउंट के माध्यम से क्या कर सकते हैं, हम किसी भी देश के साथ में रूपी में व्यापार कर सकते हैं, रूपी में, डॉलर की ज़रूरत ही नहीं है। अब जब रूपी में व्यापार होगा तो रूपी की डिमांड बढ़ जाएगी, रूपी का एक्सेप्टेंस बढ़ेगा, तो डॉलर के कंपैरिजन में जो रूपी है वो भी काफ़ी स्ट्रांग होता हुआ नजर आएगा। समझ में आया? तो अभी यहाँ पर लगभग इंडिया ने अट्ठारह कंट्रीज़ को चूज़ किया है जिसके साथ में अब हम जो व्यापार करेंगे वो रुपये में करेंगे। अभी उसमें पहला मलेशिया के साथ में जो सेटलमेंट है वो स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। तो मलेशिया के साथ में हम लोग कह सकते हैं अग्रीमेंट हो चुका है। अब यहाँ पर इसके साथ में हम जो व्यापार करेंगे वो रुपी में करेंगे, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया गया है। कैसे करेंगे तो देखो, होगा ये कि मलेशिया का एक स्पेशल वोस्त्रो अकाउंट जो है ना, वोस्त्रो अकाउंट करके यहाँ पर ये ओपन करवा दिया जाएगा हमारे अकाउंट में। जैसे यूनियन बैंक को अभी यहाँ पर चूज़ किया गया, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में मलेशिया का एक स्पेशल वोस्त्रो अकाउंट जो है वो ओपन हो जाएगा। अब उस स्पेशल वोस्त्रो अकाउंट में जो भी यहाँ पर जैसे देखो हमारा व्यापार होगा, मान लो हमारा कोई एक्सपोर्ट है, ठीक है, सपोज मैं एग्जांपल देता हूँ, मान लो कोई इंडिया ने इंपोर्ट किया, सपोज मलेशिया से कोई सामान हमने परचेज़ किया, ऑयल परचेज़ किया मलेशिया से। अब जब परचेज़ करेंगे तो मलेशिया को जो पेमेंट करेंगे ना वो इसी वाले अकाउंट में डाल देंगे, क्योंकि मलेशिया का अकाउंट खुला हुआ है हमारे बैंक अकाउंट में। हमने यहाँ पर इस वाले बैंक अकाउंट में रुपया डाल दिया रुपये में, ठीक है भाई, इतना रुपये का इंपोर्ट किया था, इतना रुपया हमने तुम्हें डाल दिया, निकाल लो जो निकालना है, ठीक है। मतलब इतना रुपया हम लोगों ने रुपये में जो है वो पैसा डाल दिया और मलेशिया से ये ले लिया। मलेशिया कहेगा ठीक है भाई हमारे अकाउंट ओपन है। अब सपोज यहाँ पर इंडिया ने अभी तो इंपोर्ट किया था, लेकिन इंडिया ऐसा नहीं केवल इंपोर्ट करता है, एक्सपोर्ट भी करता है। अब सपोज यहाँ पे मलेशिया को हम लोगों ने कुछ एक्सपोर्ट कर दिया, अब कुछ एक्सपोर्ट कर दिया तो इससे क्या होगा, तो अब पैसा कैसे आएगा भारत के पास में? तो भारत को यहाँ पर ये रुपी में पैसा मिल सकता है। होगा क्या, इस अकाउंट से हम जितने रुपए का एक्सपोर्ट कर चुके हैं उतने रुपए काट सकते हैं। उतने रुपए काटने के बाद में एक्सपोर्टर के अकाउंट में जो है वो पैसा डाल दिया जाएगा जिसने भी एक्सपोर्ट किया है। तो कहने का पर्पज़ यह है कि इस बेसिस पर जो व्यापार चलेगा वो रुपी में चलेगा, इस स्पेशल वोस्त्रो अकाउंट के माध्यम से। समझ में आया? ठीक है, तो ये जो स्पेशल रुपी वोस्त्रो अकाउंट है ना, ये ऐसे ही काम करेगा। ये कैसे काम करेगा, एक अकाउंट हमारे यहाँ पर ओपन हो जाएगा, जो फॉरेन एंटिटी है वो इंडियन बैंक में अकाउंट को ओपन कर लेगी, यानी मलेशिया हमारे बैंक अकाउंट में, जैसे यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में मलेशिया अपना बैंक का अकाउंट ओपन कर लेगा। और अगर हम कुछ इंपोर्ट करते हैं तो हम इस बैंक में जो रुपया का पेमेंट है वो कर देंगे, और कुछ मलेशिया को एक्सपोर्ट करते हैं तो इसी वाले अकाउंट से उस एक्सपोर्टर को रुपया में पैसा मिल जाएगा। ये हो गया व्यापार रुपये के अंदर में, यानी रुपी के अंदर में। तो एक स्पेशल तरीका है यह व्यापार करने का, इस वजह से इसको हम लोग स्पेशल रुपी वोस्त्रो अकाउंट के नाम से जानते हैं। इंडिया मलेशिया दोनों देश इंपॉर्टेंट हैं। इंडिया मलेशिया के बीच का जो व्यापार है वो आप देख पाओगे nineteen point four billion U S dollar का था दो हज़ार इक्कीस बाईस के अंदर में। तो दोनों के देश के बीच में व्यापार होना थोड़ा ज़्यादा ज़रूरी भी है ताकि हम इसको आगे और ज़्यादा एक्सपैंड कर सकें। नेक्स्ट आर्टिकल आपको यहाँ पर नीचे दिखाई पड़ेगा, ये किस चीज़ के बारे में बात करता है। तो अभी जो फ्रांस के प्राइम मिनिस्टर हैं, फ्रांस के प्रेसिडेंट हैं इमैनुअल मैक्रों, इन्होंने यहाँ पे इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी को अभी बुलाया है बेस्टाइल डे परेड पर। तो इनकी एक एनुअल परेड होती है, साल में एक बार परेड होती है, मिलिट्री परेड जिसे हम लोग बोलते हैं। तो इस मिलिट्री परेड में आखिरी बार पिछले दस सालों में कोई प्रधानमंत्री इंडिया से नहीं गया है, लेकिन अब की बार आ, फ्रांस के खासकर यहाँ पे इमैनुअल मैक्रोन ने इंडिया को बुलाया है, इंडिया को इन्वाइट किया है। बट देखेंगे पीएम मोदी जाएंगे या नहीं जाएंगे, वो चीज़ आगे देखी जाएगी। आखिरी बार साल दो हज़ार नौ में मनमोहन सिंह जी को फ्रांस ने बुलाया था इस एनुअल मिलिट्री परेड में, तब से अभी तक किसी को नहीं बुलाया गया। अब दो हज़ार तेईस के अंदर में पीएम मोदी को इनवाइट किया गया है, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया जा रहा है। ठीक है, तो एक छोटा सा आर्टिकल है, इसमें कुछ खास पढ़ने वाली आवश्यकता नहीं है, जितना बताया उतना यहाँ पर ध्यान में रखना। ये सब कुछ हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। लास्ट आर्टिकल एक बार और देख लेते हैं। फ्रंट पेज पर एक छोटा सा आर्टिकल है जिसको हमने अभी कवर नहीं किया गया था नहीं किया था। वो एक छोटा सा आर्टिकल ये है। ये क्या बात करता है, देखो हर महीने में जैसे ही महीना ख़त्म होगा ना, महीने के अंत में आपको पता चला जाएगा कि भैया पिछले महीने कितना ज़्यादा टैक्स का कलेक्शन हुआ है। जैसे सपोज़ अभी हम अप्रैल में आए हैं, आज दो ही अप्रैल है, तो पिछले पूरे मार्च के महीने में कितना जी एस टी कलेक्शन हुआ है, कितना सरकार ने गुड्स एंड सर्विस टैक्स कमाया है, उसका डेटा बताया जाता है। तो हर महीने डेटा रिलीज़ होता रहता है। यह आपको एग्जामिनेशन के लिए बिल्कुल नहीं पढ़ना है, इसको रटने वटने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। बस खाली ध्यान रखना, मार्च के महीने में second highest G S T collection हुआ है गुड्स एंड सर्विस सर्विसेज का टैक्स का।
दूसरे नंबर पर आने वाला सबसे ज़्यादा कलेक्शन हुआ है दो हज़ार तेईस के अंदर में लगभग एक पॉइंट छह लाख करोड़ का, और ये मार्च दो हज़ार तेईस का है। और इसको आप जब दो हज़ार बाईस से कंपेयर करोगे तो दो हज़ार बाईस के मुकाबले में तेरह परसेंट का ग्रोथ अब की बार देखने को मिला इस टैक्स में, तेरह परसेंट ज़्यादा ये टैक्स सरकार ने कलेक्ट किया है। ठीक है, अब आते हैं हम लोग अपने प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन ये था कि नीचे दिए गए ऑप्शन में से कौन सा एक करेक्ट इंपॉर्टेंट फेडरल फीचर माना जाता है। तो इसका सही उत्तर क्या है? देखो, फेडरलिज्म मतलब संघवाद का ढांचा, जहां पर हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट और यूनियन गवर्नमेंट, केंद्र सरकार सॉरी सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट, केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों साथ में मिलकर काम करें, है ना। दोनों को अलग अलग पावर्स दे रखी हैं लेकिन फिर भी साथ में मिलकर काम करें, वही हमारा फेडरलिज्म स्ट्रक्चर कहलाता है। तो फेडरलिज्म का एक इंपॉर्टेंट फीचर जो है इसमें से वो है option number A, independence of judiciary. ठीक है, तो जुडिशरी का इंडिपेंडेंट रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी माना जाता है, इस वजह से ऑप्शन ए करेक्ट है। तो इंडिपेंडेंट जुडिशरी, जुडिशरी जो है वो बिल्कुल तरीके से इंडिपेंडेंट रहे, किसी के ऊपर डिपेंडेंट ना रहे, जुडिशरी अलग से हटकर रहनी चाहिए। ये एक इंपॉर्टेंट फेडरल कैरेक्टर है हमारे इंडियन पॉलिटी का, ध्यान में रखना, क्योंकि हमारे संविधान में एक इंडिपेंडेंट जुडिशरी को बनाया गया है जो कि सुप्रीम कोर्ट के थ्रू हेड की जाती है। और मान लो केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच में कोई विवाद हो गया तो कौन देखेगा उसको? यहाँ पे हमारी जो इंडिपेंडेंट जुडिशरी है वही देखेगी। तो ये हमारे फेडरलिज्म का, खासकर फेडरल फीचर्स का एक इंपॉर्टेंट फीचर है। ठीक है, तो वैसे आपको संविधान के अंदर में जब फेडरल फीचर पढ़ने होंगे तो ये सात इंपॉर्टेंट फीचर आपको देखने को मिलते हैं। जैसे हमारे संविधान में क्या क्या है कि इंडिया के अंदर में डुअल पॉलिटी है, मतलब केंद्र सरकार राज्य सरकार दो स्तर पर आपको ये देखने को मिल जाते हैं। दूसरा, हमारे यहाँ पर रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है, है ना, लिखित में आपको संविधान देखने को मिलेगा। तीसरा, केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच में पावर्स को बांटा गया है, सेवन शेड्यूल के माध्यम से अलग अलग लिस्ट बना रखी है, है ना, state list, union list, concurrent list. उसके बाद में कॉन्स्टिट्यूशन को सबसे ऊपर रखा गया है, कॉन्स्टिट्यूशन हमारा रिजिड आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर बाई कैमरलिज्म देखने को मिलेगा, मतलब राज्यसभा लोकसभा देखने को मिलेगी, और इंडिपेंडेंस ऑफ the judiciary यानी जुडिशरी का इंडिपेंडेंस रहना। ये सात इंपॉर्टेंट फीचर हैं हमारे किसके, इंडियन पॉलिटी के, खासकर फेडरलिज्म स्ट्रक्चर के। ठीक है, फेडरल स्ट्रक्चर के सेवन इंपॉर्टेंट फीचर्स ये कहलाते हैं। That is why आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। Now इसी के साथ में करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।